नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष पाठक Pariksha Plus की टीम की ओर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। ये जो हमारा बैच चल रहा है BEO के लिए स्पेशली 20 दिन 25 दिन की जो रिवीजन क्लासेस है उसमें हम टारगेट 90 का जो शेड्यूल चल रहा है उसमें मैं REASONING की क्लासेस लेके आया हूँ। इससे पहले मैंने आपको पहली क्लास कोडिंग डिकोडिंग की दी थी, सेकंड क्लास है ये मेरी, जिसमें मैं आपको डिस्टेंस डायरेक्शन में इसमें आपको पहले भी बताया है कि वही वही टॉपिक कवर कराया जाएगा जो आपके PREVIOUS YEAR में REASONING से, चाहे मैथ्स से, चाहे जो भी आपका जीएस पोर्शन है उससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो वही सब टारगेट करके कि आपको जितने भी UPPCS हो चाहे यूकेपीसीएस हो, जैसे आयोग का जो भी पेपर होता है उन सभी पेपरों का जो है विश्लेषण करके उसमें जो PREVIOUS YEAR होते हैं, जो अच्छे क्वेश्चन होते हैं, उनको पीडीएफ के फॉर्म में यहाँ पे लाके मैं सॉल्व कराता हूँ। तो पहला क्लास हो चुका है आपका जो कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड था। दूसरी क्लास लेट ना करते हुए शुरू करते हैं, जिसमें मैं कुछ कॉन्सेप्ट बताऊंगा पहले, उसके बाद से आपको डिस्टेंस डायरेक्शन की क्लास है ये, उसके बाद से धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे, उसमें कुछ क्वेश्चन करेंगे। और क्वेश्चन मैं ये शुरू से नहीं, जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन होते हैं बस उन्हीं को रखा हूँ, बाकी तो आपका REASONING में ऐसा होता है कि आप कोई भी क्वेश्चन उठा लोगे तो REASONING का लग जाएगा। कुछ भी कुछ ऐसा होता है जिसमें थोड़ा सा नया हो, थोड़ा घुमाए, मगर आयोग में ऐसा क्वेश्चन आता ही नहीं है। ये सब घुमाने वाला क्वेश्चन जो है आपको हमेशा यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा जाएगा, या आपके जो होते हैं वनडे एग्जाम के होते हैं बैंक और एसएससी में, इनमें थोड़ा लचीला जो है उसमें कंफ्यूजिंग टाइप का क्वेश्चन क्रिएट करता है। इसमें आपका सिंपल और साधारण एक से दो क्वेश्चन आना होता है हर चैप्टर से, तो सिंपल एंड साधारण क्वेश्चन आपसे पूछता है। तो देर ना करते हुए हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर, जहां हम पढ़ेंगे आज क्या डिस्टेंस एंड डायरेक्शन। ये पूरा कोर्स है, 25 दिन का रिवीजन, टारगेट 90, ठीक है। इस सब के बारे में आपको सब पता चल ही गया होगा, धीरे धीरे इसमें सभी और लेक्चर आएंगे। तो चलिए हम अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास जो है ये है डिस्टेंस डायरेक्शन पे, ठीक है, दिशा और दूरी, इस पे हम बात करेंगे। डिस्टेंस डायरेक्शन से मैं आपका जो क्वेश्चन पूछा जाता है, आपका जो बेसिक इसमें कॉन्सेप्ट है सभी को जानते हो, सभी लोग को बारे दिशा के बारे में पता होगा, डायरेक्शन जानते होगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हाँ किधर जाना है, कोई भी आपसे पूछता है कि आप अरे भैया ये रोड बता दो, तो आप लोग जान जाते हो कि ये किधर है, तो आप बोलते हो इधर से जाना, फिर दाएं मुड़ जाना, फिर बाएं मुड़ जाना, तो ये जगह आ जाएगी। तो ये आपका जो चैप्टर है काफ़ी फेमिलियर है आप लोगों से, तो इसलिए इसे ज़्यादा समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। जो भी नहीं जानता होगा वो प्रैक्टिकल है ये चीज़ें, तो जल्दी से समझ में आ जाती है। तो आपका जैसे ही डायरेक्शन में आए तो मेन डायरेक्शन हमारा होता है नॉर्थ होगा या साउथ होगा। किसी अगर आपको पेपर में प्रेजेंट करना है किसी डायरेक्शन को, तो हम इस फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं, नॉर्थ साउथ, और ये ईस्ट हो जाएगा और ये आपका वेस्ट हो जाएगा। तो ये आपके चार मेन डायरेक्शन हो जाते हैं, जिसे बोलते हैं चार, ये मेन डायरेक्शन हो गए। अब इसी में कुछ सब डायरेक्शन बनते हैं, ठीक है, जैसे ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, तो इनके बीच की एक डायरेक्शन जो बनेगी इसे हम कहेंगे नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, और इसके इसके बीच की जो डायरेक्शन बनेगी वो कहेंगे हम साउथ ईस्ट। ये सब डायरेक्शन है, ये सब आपको पता होगा, साउथ वेस्ट और ये नॉर्थ वेस्ट। ठीक है, तो ये हमारे कहा क्या कहलाते हैं, सब डायरेक्शन कहलाते हैं, सब डाय सब डायरेक्शन कहलाते हैं। ठीक है, अब इसी से कुछ, ये तो आपका डायरेक्शन के बारे में हो गया। इसमें और क्या ज़रूरत होती है डिस्टेंस डायरेक्शन में, टर्न्स होते हैं। मतलब आपको जब बोला जाए, जैसे आप लोग रास्ता बताते हो ना कि यहाँ से जाओ तो दाएं मुड़ जाओ, फिर बाएं मुड़ जाओ तो आपका ये होटल आ जाएगा, चाहे ये जगह आ जाएगा, किसी को भी अगर आपसे कोई पूछता है तो बस वही टर्न है, राइट टर्न्स और लेफ्ट टर्न। राइट टर्न मतलब इसमें जो होता है हमेशा 90 डिग्री पे होता है। जब भी बोले आपसे कि राइट टर्न लेना है तो 90 डिग्री आपको घूमना है, लेफ्ट टर्न लेना है तभी भी 90 डिग्री घूमना है, बस डायरेक्शन आपका चेंज रहेगा। जैसे राइट टर्न लेने के लिए बोला जाए तो आपको 90 डिग्री किस डायरेक्शन में घूमना है, क्लॉकवाइज में घूमना है, ठीक, घड़ी की दिशा में आपको घूमना है 90 डिग्री। ठीक है, उसके बाद से अगर लेफ्ट टर्न बोला जाए, लेफ्ट टर्न लेना है तो ये क्या हो जाएगा, 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमना है आपको। ठीक है, ये होता है। जैसे अगर मैं कहूँ क्लॉकवाइज घूमना है तो आप सपोज करिए डायरेक्शन है पूरा, नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। ठीक है, आपको अगर यहाँ आप खड़े हैं, फेस करके नॉर्थ की तरफ फेस करके आप खड़े हैं यहाँ पे, और उसके बाद से मोटी पेन ले लेता हूँ, नहीं दिख रहा होगा आपको लोगों तो। ठीक है, अगर आप यहाँ खड़े हैं तो नॉर्थ की तरफ फेस किए हुए हैं, अब आपसे बोला जाए कि आप दाएं मुड़िए, तो दाएं मुड़ेंगे तो ये नहीं इतना छोटा सा यहाँ मुड़ जाएंगे, आपको दाएं मुड़ना है तो इसका मतलब पूरा का पूरा दाएं मुड़ना है। ये आप इधर के फेस करें, आपका दाहिना हाथ इस साइड होगा तो आप इसी साइड टर्न करोगे तो ये ये जो दिशा होगी, ये ये कौन सी दिशा होगी, क्लॉकवाइज होगी, ये घड़ी की चलने की दिशा है। तो घड़ी की चलने की दिशा जब भी आपसे बोला कि राइट टर्न लीजिए तो 90 डिग्री टर्न लेंगे तो आप ईस्ट में पहुंच जाओगे। जैसे फिर ईस्ट से बोला कि आप राइट टर्न लीजिए तो फिर 90 डिग्री मूव करोगे, फिर बोले 90 डिग्री टर्न लीजिए तो फिर ऐसे, तो ये आपकी घड़ी की दिशा हो गई ना। देखिए ये घड़ी की दिशा के चलने का डायरेक्शन हो गया तो ये राइट टर्न हो गया। एंटी क्लॉक की बात करें, ये हो गया नॉर्थ साउथ। अभी इसी में सब डायरेक्शन की बात कर लेते हैं कि आप कहीं किसी सब डायरेक्शन में खड़े हो, ठीक है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ वेस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट है आपका, और ये नॉर्थ साउथ ईस्ट है, और ये साउथ वेस्ट है। अब आप मान लीजिए कि आप जो है इस डायरेक्शन में खड़े हो, नॉर्थ ईस्ट की तरफ फेस किए हुए हो, और आपसे कोई बोल रहा है कि आप जो है दाएँ मुड़िए, मतलब राइट टर्न लीजिए, तो आपका राइट टर्न क्या होगा, पूरा का पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक सीधे आप कहाँ आ जाओगे, साउथ ईस्ट में आ जाओगे। फिर यहाँ से आपसे कोई बोले राइट टर्न लीजिए, राइट मुड़ना है, तो यहाँ से इधर आ जाओगे। फिर आपसे कोई बोले इधर से तो राइट टर्न लेना है, तो सीधे यहाँ नॉर्थ वेस्ट में आ जाओगे। नॉर्थ वेस्ट पे से राइट मुड़ना होगा तो कहाँ चले जाओगे, नॉर्थ ईस्ट में चले जाओगे। तो ये आपका डायरेक्शन हो गया मूव करने का, ठीक है। तो ये तो सब आपका ये हो गया, इसे रफ करते हैं। उसके बाद से आगे और एंटी क्लॉकवाइज के बारे में हम आपको बताते हैं। तो ये आपका हो गया राइट टर्न्स। आगे बढ़ते हैं सेकंड वाला कि लेफ्ट टर्न। लेफ्ट टर्न में क्या करना है, यही आपका सिंपल डायरेक्शन है, नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और वेस्ट है। आप अगर नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़े हो, आपसे कोई कह रहा है कि आप बाएँ मुड़ जाइए वहाँ से, फिर बाएँ मुड़िए, फिर बाएँ मुड़िए, चाहे दाएँ मुड़िए, जो भी कहा जाए, मगर आप लेफ्ट टर्न की बात करें तो बाएँ मुड़ना है आपको। तो यहाँ से जैसे बाएँ मुड़ेंगे तो आपका अगर इस साइड खड़े हैं आप तो आपका फेस, तो आपका बायां हाथ इस साइड होगा, ठीक है। इसी साइड कि, कितना मोड़ना है, 90 डिग्री मुड़ना है, तो 90 डिग्री मुड़ोगे ऐसे, क्योंकि लेफ्ट टर्न मतलब क्या होता है, 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज आपको टर्न होना है। तो कहीं भी आपसे अगर ये पूछे, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम लोग कंफ्यूज रहते हैं, लेफ्ट दाएँ मुड़ना बाएँ मुड़ना, तो वहाँ कुछ नहीं, सिर्फ ये जानो कि 90 डिग्री घड़ी की दिशा में और घड़ी की विपरीत दिशा में। तो जब भी लेफ्ट बोला है तो घड़ी की विपरीत दिशा मुड़ना है। यहाँ से अगर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज ये, ये और ये, ये आपका हो गया घड़ी की विपरीत दिशा, घड़ी ऐसे चलती है और ये इसके विपरीत दिशा में चल रही है, तो एंटी क्लॉकवाइज टर्न हो गया, ठीक है। अब देखते हैं कि डिस्टेंस और डायरेक्शन से आपके टाइप ऑफ क्वेश्चन कैसे पूछता है, ठीक है, क्या क्या आपसे टाइप पूछता है डिस्टेंस डायरेक्शन से, ठीक है। टाइप ऑफ क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में किस टाइप का, पहला पहला जो आपका टाइप है सिंपल, पहला जो आता है आपका फाइंड मूविंग डायरेक्शन, ठीक है, मूविंग डायरेक्शन मतलब जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हो उसी का दिशा आपको पता करना होता है, या फेसिंग डायरेक्शन, जिस दिशा को आप फेस कर रहे हैं उसकी डायरेक्शन आपको पता करनी होती है। सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, मैं बता रहा हूं, लिखूँगा नहीं, लिखने में काफी टाइम जाता है, ध्यान से सुनिए। एक व्यक्ति तीन किलोमीटर दक्षिण की ओर चला, ठीक है, वो यहाँ आपको सिर्फ आपको मूविंग डायरेक्शन निकालना है, आपको कोई भी पेन और पेपर का यूज नहीं करना, पेन तो चलाना नहीं है। जो मैं टाइप बता रहा हूँ, एक इसमें एक या दो टाइप में आपको पेन चलाना होगा, बाकी पेन बिना पेन चलाए आपके आंसर निकल आएँगे। जैसे सिंपल इसमें क्वेश्चन होता है कि कोई व्यक्ति है, तीन किलोमीटर दक्षिण में गया, फिर दाएं ओर मुड़ा पाँच किलोमीटर गया, फिर दाएं ओर मुड़ा सात किलोमीटर गया, अंत में वो किस दिशा को दिशा में जा रहा है, चाहे दिशा को फेस कर रहा है, किस दिशा की तरफ है, ये सब पूछे कि आपको अगर वहाँ डिस्टेंस नहीं पूछ रहा है, सिर्फ दिशा पूछ रहा है, और ठीक है, और सिर्फ आपको बोला कि राइट टर्न लिया इतना चला, लेफ्ट टर्न लिया इतना चला, और लास्ट में आपसे सिर्फ पूछ रहा है कि किस डायरेक्शन में जा रहा है, तो आपको डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है, बिना डायग्राम बनाए आप कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? जैसे मैंने कहा कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, मान लीजिए राम है, ठीक है, वो अपने घर से निकलता है, ठीक है, साउथ की तरफ कितना चला जाता है, साउथ की तरफ मान लीजिए तीन किलोमीटर जाता है, ठीक, उसके बाद से ठीक है साउथ की तरफ जाता है, उसके बाद वो क्या हो जाता है, दाईं तरफ मुड़ जाता है, एक राइट टर्न ले लेता है। उसके बाद क्या होता है, फिर वो पाँच किलोमीटर चलता है, राइट टर्न लेने के बाद पाँच किलोमीटर चला, फिर वो क्या होता है, राइट टर्न लेता है और सेवन किलोमीटर चलता है। अंत में वो किस दिशा को पूछ रहा है आपसे, तो एक राम व्यक्ति है, पहले साउथ में गया तीन किलोमीटर, फिर राइट टर्न लिया पाँच किलोमीटर चला, फिर राइट टर्न लिया सात किलोमीटर चला। तो आपको इसमें डायग्राम नहीं बनाना है, आपको उस इंसान को बनाना है कि वो किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, साउथ में फेस कर रहा है, चलो उसमें भी नहीं देखना है। कितनी बार दाएं मुड़ा कितनी बार बाएं मुड़ा, हमें ये गिनना है। जैसे इसमें हुआ कि एक राइट टर्न लिया, फिर राइट टर्न लिया, टोटल कितने राइट टर्न लिया है, दो राइट टर्न लिया है। आपको पता है ये आपका डायरेक्शन होता है नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। अगर दो राइट टर्न लिया है तो दो राइट टर्न मान लीजिए वो किधर की तरफ फेस कर रहा है, पहले आपसे बोला था कि कोई व्यक्ति साउथ की तरफ फेस किया हुआ है, बोला राम जो है वो साउथ की तरफ फेस है। अब उससे दो राइट टर्न लेना है, तो दो राइट टर्न लेगा तो एक राइट टर्न ये हो गया, ठीक है, राइट टर्न मतलब क्लॉकवाइज में 90 डिग्री चलना, एक राइट टर्न ये हो गया, ठीक। तो दो राइट टर्न मतलब कहाँ पहुंच गया वो, नॉर्थ में पहुंच गया। तो अब इस समय वो किस डायरेक्शन में है, नॉर्थ में है। तो कोई डायग्राम बनाने की नहीं जरूरत है कि आप पाँच किलोमीटर का बनाओ, ठीक, पहले तीन किलोमीटर का बनाओ, साउथ में जाया, फिर राइट टर्न लिए पाँच किलोमीटर बनाओ, फिर राइट टर्न लिए सात किलोमीटर बनाओ, तो अब बताओ उसे कौन सा डायरेक्शन में, ये डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दो राइट टर्न लिया है तो साउथ की तरफ था तो साउथ से दो राइट टर्न मुड़ जाओ, जिस डायरेक्शन में पहुंचा वही उसका डायरेक्शन होगा। और ये याद रखो कभी भी किसी भी डायरेक्शन में नॉर्थ है, यहाँ साउथ है, यहाँ ईस्ट है और यहाँ वेस्ट है, दो राइट टर्न आता है तो जिस डायरेक्शन में है उसके अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में वो व्यक्ति हो जाएगा। या दो लेफ्ट टर्न आता है तभी भी उसी के जिस डायरेक्शन में वो फेस पहले फेस कर रहा था, जहाँ से चलना शुरू हुआ किया था उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा। दो लेफ्ट हो या दो राइट हो। अगर चार लेफ्ट चार राइट आ गया या चार लेफ्ट आ गया आपका, ठीक है, जैसे यहाँ दो राइट है या चार राइट या चार लेफ्ट आ गया, तो आपका आंसर क्या होगा, जिस डायरेक्शन में था उसी डायरेक्शन में वो, क्योंकि अगर इंसान यहाँ से चार राइट चलेगा तो एक राइट, दो राइट, तीन राइट और चार राइट, फिर से उसी डायरेक्शन में आ गया। चाहे चार लेफ्ट भी चलेगा तभी भी उसी डायरेक्शन में आएगा, एक लेफ्ट, दो लेफ्ट, तीन लेफ्ट और चार लेफ्ट। तो जो भी डायरेक्शन चले, ठीक है, अगर वो चार बार राइट या चार बार लेफ्ट चलता है तो सिमिलरली क्या आ जाता है, फिर से उसी डायरेक्शन में वो आ जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसमें एक क्वेश्चन और देखते हैं। सिंपल से हम बताएंगे कि वही राम है, अपने घर से निकलता है, इस समय उस जो फेस किया है उसका लिख लो कि इस समय वो नॉर्थ की तरफ फेस किया हुआ है। घर से जब निकला, उसका घर है नॉर्थ, नॉर्थ की तरफ फेस किया हुआ है और नॉर्थ की तरफ कुछ दूर चलता है, कोई भी किलोमीटर मान लो, कोई भी किलोमीटर वो अपने घर से चलता है, पाँच दस कुछ भी, उसके बाद से वो राइट टर्न लेता है, जितनी बार दाएं उसमें क्वेश्चन में आपके लिखा हो वो ले ले, फिर राइट टर्न लेता है, फिर राइट लेता है, फिर एक लेफ्ट लेता है, फिर एक लेफ्ट लेता है, फिर राइट लेता है, फिर लेफ्ट लेता है। तो अब बताओ वो किस दिशा में जा रहा है। जब भी आपसे ऐसे क्वेश्चन, क्वेश्चन तो मैंने सिंपल में बना दिया, क्वेश्चन एकदम लंबा सा लिखा रहेगा कि राम अपने नॉर्थ की तरफ फेस किया हुआ है, उत्तर की तरफ, वो पाँच किलोमीटर चलने के बाद दाहिने मुड़ा, फिर छः किलोमीटर चलने के बाद दाहिने मुड़ा, फिर सात किलोमीटर चलने के बाद दाहिने मुड़ा, फिर तीन किलोमीटर चलने के बाद लेफ्ट मुड़ा, फिर तीन किलोमीटर चलने के बाद लेफ्ट मुड़ा, फिर दो किलोमीटर चलने के बाद राइट मुड़ा, फिर तीन किलोमीटर चलने के बाद लेफ्ट मुड़ा। तो अब इतना बड़ा, अब इस सबका डायग्राम बनाओगे ऐसे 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 करके तो वो बहुत टाइम जाएगा। तो उसके लिए बस क्या है, क्वेश्चन पढ़ो, देखो कितनी बार उसमें राइट टर्न है, कितनी बार लेफ्ट टर्न है, बस उनका क्या करो लिख लो एक सीरियल वाइज। और देखो इसमें जैसे ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। जब कोई इंसान यहाँ नॉर्थ की तरफ फेस किया हुआ, अगर वो एक राइट टर्न लेगा तो मैं बोला हूँ क्लॉकवाइज में 90 डिग्री चलेगा, और फिर से अगर वो लेफ्ट टर्न ले लेता है तो फिर से उसी डायरेक्शन में पहुंच जाएगा। तो जो राइट और लेफ्ट होंगे जितने, वो कैंसिल हो जाएंगे। तो पहले जितने राइट लेफ्ट कैंसिल होना चाहे उन्हें कैंसिल कर दो। जैसे एक राइट, दो राइट, तीन राइट है, कितने राइट है, चार राइट है, एक राइट, दो, तीन और चार। टोटल राइट टर्न्स कितने हैं इसके, चार राइट टर्न्स हैं। और कितने लेफ्ट टर्न्स हैं, एक दो तीन, तीन लेफ्ट टर्न है। तो हम <clears throat> तीन के तीन तो खत्म हो जाएंगे, आपका बचेगा इसमें से क्या, एक राइट टर्न बचेगा। ठीक है, तो एक बार सिंपल सी बात है, जिस डायरेक्शन में वो फेस कर रहा है वहां से सिर्फ एक डायरेक्शन तुम क्या कर लो, उसको एक राइट टर्न ले लो।
नॉर्थ में फेस कर रहा था, टोटल कितने राइट टर्न थे, एक दो तीन चार और तीन लेफ्ट टर्न थे, तो चार में से तीन घटा दोगे तो एक राइट टर्न बचेगा क्योंकि राइट का वेटेज ज़्यादा है। तो अब क्या करना है, जिस डायरेक्शन में वो फेस कर रहा था उस डायरेक्शन से सिर्फ एक राइट टर्न ले लो, तो एक राइट टर्न ले लोगे तो कहाँ पहुंच जाओगे, ईस्ट में। तो अभी वो इतना घूमने के बाद किस दिशा में है, इस डायरेक्शन में है। ठीक है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। ऐसा क्वेश्चन आता है आपका फेसिंग डायरेक्शन, आपका पहला टाइप का होता है कि किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, किस डायरेक्शन में जा रहा है, उसे निकालना होता है। ठीक है, अगला टाइप देखते हैं। अगला टाइप जो है जस्ट इसका उल्टा है, अपोजिट है। इसमें क्या होगा, सेकंड टाइप में, टाइप टू में, इसमें क्या होगा आपका, जब अंत की दिशा दी गई हो, मतलब आपकी क्या है, अंत की जो दिशा है वो दिया जाए, दिया रहेगा आपका क्वेश्चन में, अंत की दिशा दी गई हो, क्वेश्चन में आपको अंत की दिशा दिया रहेगा और आपको स्टार्टिंग डायरेक्शन, जैसे अभी तक जो पिछला क्वेश्चन किया उसमें स्टार्टिंग डायरेक्शन पता था, लास्ट डायरेक्शन फेसिंग डायरेक्शन आपसे पूछा था, स्टार्टिंग डायरेक्शन आपको निकालना होगा। ठीक है, क्वेश्चन मार्क ये आपको निकालना होगा और आपको अंत दिशा दिया रहेगा कि आप इतना चले, इतना चले, इतना चले, तो उसके बाद से आप इस दिशा में पहुंचे। ठीक है, तो जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन है मैं बना रहा हूं कि राम को ही ले लेते हैं, बहुत फेमस इंसान है राम। ठीक है, राम जो है अपने घर से निकलता है, अब उसका डायरेक्शन नहीं दिया कि उत्तर की तरफ मुंह करके खड़ा है और वहां से दाहिने मुड़ा बाएं मिला, कोई डायरेक्शन नहीं दिया है कि वो किस दिशा में है, पहले स्टार्टिंग डायरेक्शन नहीं दिया है। बोला कि वो अपने लेफ्ट टर्न मुड़ता है, बाएं मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा, फिर राइट मुड़ा, मतलब कुछ चलने के बाद क्वेश्चन ऐसे नहीं रहेगा बाएं मुड़ा दाएं मुड़ा, क्वेश्चन रहेगा कि राम अपने घर से निकला, फिर बाएं मुड़ा, ठीक पाँच किलोमीटर चला, फिर दाहिने मुड़ा, फिर चार किलोमीटर चला, फिर दाएं मुड़ा तीन किलोमीटर चला, फिर दाहिने मुड़ा, फिर आपका बाएं मुड़ा कुछ किलोमीटर चला। ऐसे सब में डिस्टेंस दिया रहेगा आपका, डायरेक्शन में भी और दाएं बाएं भी दिया रहेगा। ठीक, तो आपको बस वही चीज़ करना है जो मैंने पहले टाइप में बताया। जितने लेफ्ट होंगे जितने राइट होंगे उनको सब कर लीजिए। कितने लेफ्ट हैं, एक लेफ्ट, दो लेफ्ट और तीन लेफ्ट, टोटल तीन लेफ्ट हैं और कितने राइट हैं, दो राइट हैं। दोनों में से माइनस कर दो तो तीन में से दो जाएगा तो एक बचेगा, एक क्या बचेगा, लेफ्ट टर्न बचेगा। आपको स्टार्टिंग डायरेक्शन तो पता नहीं है भाई साहब, ठीक है, स्टार्टिंग डायरेक्शन पता नहीं है। ये आपका नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और वेस्ट है। आपको क्या दिया रहेगा, अंत की दिशा दी गई होगी। अंत की दिशा मतलब इतना करने के बाद, एक लेफ्ट लेने के बाद वो कहेगा आपसे कि साउथ को फेस कर रहा है, लास्ट डायरेक्शन रहेगा ये। अभी तक पहले टाइप में हम लास्ट निकालते थे, पहला पता होता था, अब हमें पहला वाला निकालना है, स्टार्टिंग डायरेक्शन निकालना है। ठीक है, तो बोल रहा है कि साउथ फेस कर रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना, एक लेफ्ट आया है इसका जस्ट अपोजिट ले लीजिए।
एक राइट कर लीजिए। जो यहाँ बच के आएगा, तीन बार लेफ्ट है, एक दो तीन लेफ्ट से दो राइट माइनस कर लो, और जो आपका बचा है, ठीक है, एक लेफ्ट बचा उसका उल्टा ले लो, लेफ्ट है तो राइट, राइट बचता है, चाहे दो राइट बचे तो दो लेफ्ट हो जाएगा उसका। जब भी आपको क्या निकालना हो, स्टार्टिंग डायरेक्शन निकालना हो, ठीक है। तो अब क्या करना है इसमें आपको कि एक राइट एक लेफ्ट बचा तो उसका अपोजिट ले लेंगे राइट। तो हम कौन सा डायरेक्शन वो फेस कर रहा था, साउथ फेस कर रहा था, यहां से क्या चलेगा, एक राइट चलेगा। तो यहां से एक राइट किधर जाएगा, ये इस साइड में जाएगा, तो इस साइड में जाएगा तो इसका मतलब क्या होगा, वेस्ट होगा, ठीक है। तो इसकी डायरेक्शन क्या थी, वेस्ट थी, कह सकते हो इसकी डायरेक्शन क्या थी, एक राइट टर्न लेगा तो वेस्ट में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इसका स्टार्टिंग डायरेक्शन वेस्ट था। देखो दिखा देते हैं कैसे, क्योंकि आपका बच्चा क्या था यहाँ पे, एक लेफ्ट आया था तो उसका हमने उल्टा कर लिया था कि एक राइट में कर लिया था, तो जिस डायरेक्शन में वो पहले मतलब फेस कर रहा था उससे एक राइट चले गए। नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और वेस्ट है, ठीक है। तो मानिए कि अभी साउथ में फेस कर रहा था, ठीक है, और एक लेफ्ट आपका आया है ना यहाँ पे काटने के बाद, तो जब वो वेस्ट में रहा होगा तभी तो एक लेफ्ट चलेगा तो साउथ में आएगा, तभी तो उसकी लास्ट डायरेक्शन यही होगी, ठीक है। तो आपको ये करने के लिए या ऐसे कर लो कि अगर वो साउथ फेस कर रहा है, एक लेफ्ट आया तो कहाँ पे होगा कि एक लेफ्ट टर्न करे तो वो साउथ में आ जाए। तो इस ऐसे भी कर सकते हो कि अगर वेस्ट में ही होगा तभी वो एक लेफ्ट टर्न करेगा तो साउथ में आएगा, या जो आपका एक लेफ्ट बचा है यहाँ पे, यहाँ करने के बाद जब आपसे स्टार्टिंग डायरेक्शन पूछ रहा है उसको कन्वर्ट कर दो उसके उल्टे डायरेक्शन में, एक राइट में, और जिस डायरेक्शन में वहां से एक राइट चल लो तो वो आपका स्टार्टिंग डायरेक्शन मिल जाएगा। तो ये आपका स्टार्टिंग स्टार्टिंग डायरेक्शन हो जाएगा, ठीक। तो ये आपका सेकंड टाइप का हो गया। अगला एक क्वेश्चन करते हैं इस पे, सेकंड टाइप पे एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, पूरा क्लियर हो जाएगा। मैंने ये क्वेश्चन पढ़ाया है, आप देखिएगा डिस्टेंस डायरेक्शन पे बोर्ड पे मैंने पढ़ाया है, क्लास लिया है, क्लास का लेक्चर शूट हुआ है, वो डाला गया होगा उस पर, देखिएगा, उसमें मैंने बताया है पूरे अच्छे से, ठीक है। चलिए टाइप टू में जैसे यही राम को ही फिर से लेते हैं, फेमस व्यक्ति है, मैंने बोला आपसे बताया भी है। अब इसमें मान लेते हैं कि कुछ सब में कुछ किलोमीटर है कि राम अपने घर से निकला, लेफ्ट लिया, तीन किलोमीटर चला, फिर अब दाहिने मुड़ा, फिर कुछ किलोमीटर चला, फिर लेफ्ट मुड़ा, फिर लेफ्ट मुड़ा, फिर लेफ्ट मुड़ा, फिर राइट मुड़ा, फिर लेफ्ट मुड़ा। तो वह अपने आप को किस दिशा में पाता है, वह अपने आप को नॉर्थ दिशा में पाता है, ठीक है। ये लास्ट के डायरेक्शन दिया हुआ है, लास्ट में डायरेक्शन दिया कि इतना सब मुड़ने के बाद वो अपने आप को नॉर्थ में पाता है। तो स्टार्टिंग डायरेक्शन क्या होगी, ठीक है, स्टार्टिंग डायरेक्शन क्या होगी आपकी, चलिए स्टार्टिंग डायरेक्शन आपकी देखते हैं हम क्या होगी। यहाँ से स्टार्टिंग डायरेक्शन आपको पता करना है। ये लेफ्ट है, जितने भी लेफ्ट हैं, एक लेफ्ट, दो लेफ्ट, तीन लेफ्ट, चार लेफ्ट और पांच लेफ्ट, टोटल पांच लेफ्ट हो गए। एक राइट, दो राइट, टोटल कितने राइट हो गए? दो राइट हो गए। इसमें से घटा दो कितने बचेंगे? तीन लेफ्ट बचेंगे। तो मैंने बताया जितना बचा उसका उल्टा ले लो, इस वाले केस में लेना, उस वाले में फर्स्ट वाले केस में मत ले लेना, नहीं तो गड़बड़ कर दोगे। तीन लेफ्ट है तो आप क्या करोगे, इसका तीन राइट, तो जिस डायरेक्शन में है, किस डायरेक्शन को फेस कर रहा था वो, ईस्ट यहाँ हो गया, वेस्ट हो गया या साउथ, किस डायरेक्शन को फेस कर रहा था वो, नॉर्थ को फेस कर रहा है। तो नॉर्थ से क्या कर लो, तीन राइट चलो, तीन राइट चलोगे तो एक राइट, दो राइट और तीन राइट, कहाँ पे आ जाओगे, वेस्ट में। तो फिर से इसका स्टार्टिंग डायरेक्शन क्या हो जाएगा, जो ये क्वेश्चन मार्क लगाए थे कि वेस्ट में था, वेस्ट से इतना लेफ्ट लिया, राइट लिया, लेफ्ट लिया, लेफ्ट लिया, लेफ्ट लिया, राइट लिया, लेफ्ट लिया, तो कहाँ पहुंच गया, नॉर्थ में पहुंच गया। तो ये आपका आसान सा करने का है, कोई डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है किसी भी क्वेश्चन में, ठीक है। अगले टाइप पे पहुंचते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं। चलिए अगला टाइप है टाइप थ्री। टाइप थ्री आपका एंगल पे है, सेम इसी बेसिस पे है, रोटेशन पे है, ठीक है। एंगल का रोटेशन, रोटेशन मतलब क्लॉकवाइज रोटेशन हो जाएगा, ठीक है, और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हो जाएगा। सेम जैसे क्लॉकवाइज मतलब राइट टर्न हो गया ना, और ये लेफ्ट टर्न हो गया, तो बस उसी पे है, आपको इसमें कुछ नहीं करना है। सिंपल भी इसी में फिर से एक एग्जांपल में लेके समझाता हूं राम का, कि राम अपने इसमें भी सेम चीज़ है, स्टार्टिंग डायरेक्शन आपका दिया रहेगा, सेम निकालना होगा, स्टार्टिंग नॉन स्टार्टिंग जो भी डायरेक्शन है। बोल दिया कि राम उत्तर की दिशा की तरफ है, मतलब नॉर्थ को फेस कर रहा है, ठीक है। उसके बाद से वो कितना डिग्री मान के चलो नब्बे डिग्री वो, ठीक है, क्लॉकवाइज घूमता है, दक्षिणावर्त घूमता है। फिर उसके बाद से क्लॉकवाइज को क्या बोलते हैं हिंदी में, दक्षिणावर्त, ठीक है, दक्षिणा दक्षिणावर्त। और एंटी क्लॉकवाइज को क्या बोलते हैं हिंदी में, वामावर्त, वामावर्त, ठीक है, वामावर्त। तो ये आपका क्लॉकवाइज हो गया, ये एंटी क्लॉकवाइज हो गया। तो इसमें यही होता है, एंगल वाले में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का आपका आएगा। क्वेश्चन सिंपल रहेगा कि राम है, नॉर्थ दिशा में फेस किया हुआ है और कितना डिग्री, 90 डिग्री क्लॉकवाइज चलता है, लिखते जाना। फिर 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चलता है, फिर 90 डिग्री क्लॉकवाइज चलता है, फिर 50 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चलता है, फिर 100 डिग्री क्लॉकवाइज चलता है। तो बताओ वो किस दिशा में जा, किस दिशा को फेस कर रहा है? लास्ट डायरेक्शन पूछ रहा है आपसे। अब फिर से फेसिंग डायरेक्शन, लास्ट डायरेक्शन आपसे पूछ रहा है। तो जैसे वहाँ लेफ्ट और राइट को करते थे, यहाँ एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज को करना है। तो यहाँ भी क्या करो, पहले क्लॉकवाइज को जोड़ लो। क्लॉकवाइज वाले कितने हैं, 90 है प्लस, ठीक है, और कौन सा है क्लॉकवाइज, फिर ये 90 है, फिर ये क्लॉकवाइज 100 है, तो कितना हो जाएगा 180 और 100, 280 क्लॉकवाइज हो गया। एंटी क्लॉकवाइज वाला देख लेते हैं, एंटी क्लॉकवाइज टोटल कितना है, 50 है, 80 है, तो 8 5 13, तो कितना हो जाएगा 230 टोटल, 180 और 50 230, 230 एंटी क्लॉकवाइज हो गया, क्लॉकवाइज 80 हो गया, तो कौन सा ज़्यादा है, क्लॉकवाइज वाला ज़्यादा है। तो 280 में से 230 को माइनस कर दो, कितना बचा भाई साहब 50। ये क्या है क्लॉकवाइज है और ये क्या है एंटी क्लॉकवाइज है, तो 50 किस में हो जाएगा, जिसका वजन ज़्यादा होगा तो क्लॉकवाइज का हो जाएगा। तो इसका मतलब जिस डायरेक्शन में वो था, जैसे यहाँ नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, तो बोला ना कि नॉर्थ में था पहले शुरू में, तो वो नॉर्थ में था तो 50 डिग्री कहाँ से, वहाँ से क्लॉकवाइज चलेगा, तो 50 डिग्री क्लॉकवाइज चलेगा, जानते हो 45 पे ही होता है इसका सब डायरेक्शन, तो इससे बस थोड़ा सा इधर में आएगा ये जो व्यक्ति है, तो ये कौन सा डायरेक्शन हो जाएगा 50 डिग्री पे, नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा। तो अभी वो किस डायरेक्शन में है, किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, नॉर्थ ईस्ट को फेस कर रहा है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इसमें कुछ करना नहीं है, जैसे वो था लेफ्ट और राइट टर्न, वैसा ही आपका क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज है। अगले टाइप में पढ़ते हैं। अगला टाइप है हमारा कि आपका डिस्टेंस या डायरेक्शन निकालना है, डिस्टेंस निकालना है with respect to the starting point. जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए, इसका टाइप बोल सकते हैं, इसको टाइप फोर बोलो कि आपको डिस्टेंस निकालना है with respect to starting starting point, ठीक है, या आपको डायरेक्शन निकालना हो विथ रिस्पेक्ट टू किसके, स्टार्टिंग पॉइंट के, तब आपको क्या करना पड़ेगा, डायग्राम बनाना कंपलसरी हो जाएगा। विदाउट डायग्राम आप रेफरेंस लेके स्टार्टिंग विद द रिस्पेक्ट जो बोला है तो नहीं कर सकते हो क्वेश्चन को। चलिए आगे बढ़ते हैं कि इसके क्वेश्चन कैसे होंगे। इसमें आपका सिंपल है क्वेश्चन होगा, जैसे बोला है एक क्वेश्चन है, आप लोग नोट करते रहिएगा, ठीक है। अजय पूरब की ओर दो किलोमीटर चला, एग्जाम्पल है, कोई अजय है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, ईस्ट में जा रहा है, ईस्ट में जा रहा है, कितना, दो किलोमीटर। फिर दाएं मुड़ा, ठीक, राइट टर्न लेता है, सब लिखते, मैं लिख दे रहा हूँ, क्वेश्चन नहीं लिखूंगा। फिर दाएं मुड़ा और सात मीटर चलता है, दाएं मुड़ने के बाद कितना चलता है, सेवन मीटर चलता है। फिर बाएं मुड़ा, बाएं मुड़ा मतलब लेफ्ट टर्न लिया और कितना बाएं मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा और देखिए दो किलोमीटर चलता है राइट टर्न लेके, फिर दाएं मुड़ा और सात किलोमीटर चलता है, फिर बाएं मुड़ा और फिर से सात मीटर चलता है, ठीक है। उसके बाद से फिर वो दाहिने मुड़ा, राइट मुड़ा और पाँच मीटर चलता है, ठीक है। अंत में फिर एक लेफ्ट मुड़ता है और एक मीटर चलता है। ये आपको दिया गया है कि अजय है अपने घर से ईस्ट में दो किलोमीटर चलता है, राइट टर्न लेता है सात मीटर चलता है, फिर लेफ्ट लेता है सात मीटर चलता है, फिर राइट लेता है पाँच मीटर चलता है, लेफ्ट लेता है एक मीटर चलता है। तो अब पूछ रहा है अजय स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूर और किस दिशा में है, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट से आपसे किस दिशा में पूछ रहा है, अभी दूर नहीं पूछ रहा है, उसी में बता देंगे। ये क्वेश्चन नहीं तो हो सकता है कि पाइथागोरस ना बने तो कुछ हो सकता है, गड़बड़ हो सकता है, मगर इसमें पूछ रहा है आपसे कि किस दिशा में है, स्टार्टिंग पॉइंट से पूछा है, मतलब ये हो जाएगा direction with respect to the starting point का एग्जाम्पल है। इसे डायग्राम बनाते हैं कि अजय पहले ईस्ट में कितना चला, डायग्राम आपको पता है ईस्ट ये है, ठीक है, ईस्ट में दो किलोमीटर चलता है, उसके मीटर चलता है, दो मीटर चलता है। उसके बाद से राइट टर्न लेता है, राइट टर्न मतलब क्लॉकवाइज, यहाँ से इस दिशा में है तो क्लॉकवाइज टर्न लेना है तुम्हें, राइट टर्न ये होगा इसका, कितना चलता है, सात मीटर चलता है, बढ़ा लो थोड़ा सात मीटर और। उसके बाद लेफ्ट टर्न लेता है, लेफ्ट मतलब अगर राइट टर्न होता तो ऐसे ही क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज चलता रहता, लेफ्ट लेना तो अब ऐसे एंटी क्लॉकवाइज ऐसे घूमना है आपको। तो ये हो गया आपका लेफ्ट, सात मीटर लेफ्ट हो गया। फिर राइट चलता है कितना, पाँच मीटर, यहां से चलोगे तो राइट पांच मीटर, फिर लेफ्ट चलता है कितना, एक मीटर, ठीक है। अब आ गया है यहां, ये इसकी फाइनल पोजीशन है और ये आपकी स्टार्टिंग पोजीशन है। तो पूछ रहा है क्या आपसे कि डायरेक्शन पूछ रहा है अजय का किस दिशा में है स्टार्टिंग, इसके रिस्पेक्ट में आरंभिक बिंदु से कितनी, किस दिशा में है वो अजय, आरंभिक बिंदु से किस दिशा में है। तो यहाँ पे जहां से जिसके रिस्पेक्ट में पूछे वहां पे आप डायरेक्शन बना लो, ठीक है। ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट। तो ये पॉइंट देखो कहाँ लाई कर रहा है, किस कोऑर्डिनेट में, इस वाले में कर रहा है ये पॉइंट, तो ये कौन सा डायरेक्शन हो जाता है, साउथ वेस्ट। तो बोल सकते हो ये जो है स्टार्टिंग डायरेक्शन से ये कहाँ लाई कर रहा है आपका, साउथ वेस्ट में लाई कर रहा है। अब पूछ ले कि इसकी डिस्टेंस कितनी है, ठीक है। अगर डिस्टेंस पूछ ले कि यहाँ से और यहाँ की डिस्टेंस कितनी है तो आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकलेगा, सिंपल सी बात है, देखो कुछ नहीं, ये एक किलोमीटर है, इसे बस एक्सटेंड कर दो कि अब वो ये पूछे कितनी दूर है, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट से फाइनल पॉइंट कितनी दूर पे है, तो यही आपका होगा दूर, यही आपका सिंपल डिस्टेंस होगा। तो इसको निकालते हैं, कैसे निकालेंगे, इसे एक्सटेंड कर देते हैं यहाँ तक, ठीक है, और इसे यहाँ से इस पॉइंट से इसे मिलाते हैं 90 डिग्री पे, ठीक। तो आपको ये पता है ये टोटल ये डिस्टेंस कितनी है, यहाँ से यहाँ तक दो किलोमीटर, ये यहाँ तक कितनी है सात, और ये ये सात है, ये एक है और ये दो है, तो ये टोटल कितना हो जाएगा बताओ, ये टोटल कितना, सात दो आठ एक नौ एक दस, टोटल ये हो जाएगा दस। और ये टोटल कितना हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक देखो ये सात ये होगा, ठीक, और पांच ये होगा, क्योंकि ये पूरा सात है यहाँ तक, सात ये और पांच ये, तो ये बारह हो जाएगा, बारह ये और दस ये, पाइथागोरस बन गया नाइन्टी डिग्री पे। आपको ये निकालना है तो अंडर रूट क्या हो जाएगा, अंडर रूट देख लो, बारह का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर, तो बारह का स्क्वायर सबको याद होना चाहिए एक सौ चौवालीस, और दस का स्क्वायर सौ, तो कितना हो जाएगा अंडर रूट में दो सौ चौवालीस, ठीक। तो ये हो जाएगा दो सौ चौवालीस। अब इसे कन्वर्ट कर लोगे फ्रैक्शन में तो ये आपका आंसर हो जाएगा, यही आपका डायरेक्शन, आपका डिस्टेंस हो जाएगा इनके बीच का रूट टू फोर्टी फोर, ठीक, ये आपका डिस्टेंस हो जाएगा। तो ये हो जाता है आपके सिंपल से क्वेश्चन कि जो आपके बनते हैं जहां आपको डायग्राम की जरूरत पड़ेगी, जब भी आपको distance with respect to the starting point और direction with respect to the starting point पूछा जाएगा तो, ठीक है। चलिए ये तो आपका हो गया फोर्थ टाइप। अगले टाइप पे बढ़ते हैं, इन सब का क्वेश्चन कराऊंगा, आप लोग परेशान मत होइए, मैं एक ही साथ पूरा क्वेश्चन लेके आऊंगा जिसमें आपका पूरा मिक्स रहेगा, first type, second type, third type, fourth type, fifth type, सभी मिक्स रहेंगे। चलिए अब आता है एक और टाइप फाइव, पांचवा प्रकार है आपका घड़ी की दिशा जो है होती है जब दिशाएं घड़ी पर आधारित हों, ठीक है, क्लॉक रिलेटेड प्रॉब्लम जिसे बोलते हैं, हम बोले क्लॉक रिलेटेड प्रॉब्लम, घड़ी पे रिलेटेड प्रॉब्लम होता देखे होंगे आप लोग कभी किताबों में कि आपसे क्वेश्चन रहेगा कि घड़ी में नौ बजकर पंद्रह मिनट हो रहा हो, चाहे जो भी छः बज रहा हो, चाहे सात बज रहा हो, तो घंटे वाली सुई इस दिशा में है तो मिनट वाली सुई किस दिशा में होगी, इस टाइप का प्रॉब्लम है। उसी को हम देखते हैं, एक सिंपल सा प्रॉब्लम लेते हैं कि एक घड़ी है, नौ बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है उसमें, सिंपल सी घड़ी है, ठीक है, नौ बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है। अब उसमें आपको ये कहा गया है कि जो घंटे का ये आवर एंड होगा और ये मिनट हैंड होगा, तो आवर एंड का जो आवर एंड है ये किस दिशा में है? आवर एंड है आपका वेस्ट में, ठीक है। और जो मिनट हैंड है आपका वो पता करना है कि मिनट हैंड कहाँ होगा, मिनट हैंड के डायरेक्शन पता करनी है। तो एक सिंपल मैं घड़ी बनाऊं, सपोज लो, डायग्राम पे मत जाना, टेढ़ा मेढ़ा बनता है। बारह छः तीन नौ, ठीक है, नौ बजकर नौ बजकर कितना पंद्रह मिनट, तो नौ से थोड़ा सा इधर ही होगा घड़ी की सुई, घंटे वाली सुई, और मिनट वाली सुई यहाँ पे होगी एग्जैक्ट एग्जैक्ट पूरे तीन पे, इधर उधर नहीं होगी एकदम, ठीक है। तो ये नौ बज के ऊपर नीचे हो गया सुई, उसमें मत जाना, ठीक है। तो ये नौ बजकर पंद्रह मिनट का कुछ आपका टाइमिंग होगा। तो इनमें पूछ रहा है कि अगर ये वेस्ट की तरफ है तो इसका डायरेक्शन क्या होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो हम एक मान लेते हैं, हमें घड़ी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम यहाँ से देख लेते हैं। ये डायरेक्शन है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, सब डायरेक्शन भी बना लेते हैं, north west, north east, south east और साउथ वेस्ट, ये आपके डायरेक्शन हो गए। अब आपको यहाँ से तय करना है कि कहाँ आपको जाना है, ठीक है। चलिए, घड़ी की सुई हो गई। अब यहाँ से बोल रहा है नौ बजकर पंद्रह मिनट में घंटे की सुई किधर है, इस पे है, वेस्ट पे। घंटे की सुई यहाँ है और मिनट की सुई आपको पता करना है वेस्ट में है। मिनट की सुई आपको बताना है कि कहाँ पे होगी, ठीक है। तो आप जैसे ये घड़ी है, इस पे मैंने डायरेक्शन बना दे रहा हूँ, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो जहाँ नौ, ये तो समझ लो ये पूरा का पूरा नौ का ही टाइमिंग होगा, ये तीन होगा और ये बारह होगा नॉर्थ के जस्ट ऊपर, और यहाँ पे छः होगा, ठीक है। तो ये यहाँ कहीं इसकी सुई होगी इस वाले पे, नौ बजे, और यहाँ पंद्रह बोल रहा है, तो ये इस पे सुई होगी कहीं, ठीक है। ये बोला है कि घंटे की जो ये सुई है, ये वाली सुई जो है वो किस डायरेक्शन में, वेस्ट में है। इसका मतलब हमारा जो ओरिजिनल वेस्ट डायरेक्शन है वो यहाँ है, वो उठ के कहाँ चला गया, यहाँ चला गया, शिफ्ट हो गया। और ये डायरेक्शन कौन सी होती है, नॉर्थ वेस्ट होती है, तो नॉर्थ वेस्ट कहाँ चला जाएगा, यहाँ चला जाएगा, ठीक है, शिफ्ट हो जाएगा ना, नॉर्थ वेस्ट यहाँ वेस्ट आ जाएगा, तो ये शिफ्ट होके यहाँ चलेगा, इसी डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है ना, देखो ये क्लॉकवाइज में शिफ्ट हो रहा है, तो सभी डायरेक्शन किधर शिफ्ट होंगे, क्लॉकवाइज में होंगे। तो यहाँ जो डायरेक्शन है मेन नॉर्थ वेस्ट, वो कहाँ चला आएगा, क्योंकि ये यहाँ पे ही जाएगा तभी ये घंटे की सुई होगी वेस्ट डायरेक्शन में होगी, मतलब 45 डिग्री शिफ्ट में हो रहा है। तो वैसे ही इसे भी हम शिफ्ट करेंगे, यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट होता है तो नॉर्थ वेस्ट यहाँ आ जाएगा। अब ये जो नॉर्थ होता है वो 45 डिग्री शिफ्ट होकर क्लॉकवाइज में कहाँ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, ठीक है। और नॉर्थ ईस्ट जो यहाँ पे होता है नॉर्थ ईस्ट, वो कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा नॉर्थ ईस्ट। तो ये हो जाएगा जो ईस्ट है वो क्या बन जाएगा हमारा, नॉर्थ ईस्ट बन जाएगा। और ईस्ट जो है हमारा कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि घंटे की सुई अगर वेस्ट पे है तो जस्ट उसी के अपोजिट में ईस्ट होगा, तो यहाँ ईस्ट हो जाएगा। और जो साउथ ईस्ट था ये हो जाएगा साउथ की जगह साउथ ईस्ट हो जाएगा, और जो साउथ था ये नॉर्थ के जस्ट यहाँ अपोजिट में ये साउथ हो जाएगा, और जो ये वेस्ट था ये क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट हो जाएगा। तो सभी की डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज में शिफ्ट हो गई, सभी डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज में शिफ्ट हो गई। तो यही होता है घड़ी में कि अगर ये यहाँ मेन वेस्ट तो हमारा यहाँ था देखो, मगर नौ पंद्रह पे कहीं ना कहीं नौ की घड़ी इसी कोऑर्डिनेट में लाई करेगी, तो ये डायरेक्शन नॉर्थ वेस्ट का है, तो नॉर्थ वेस्ट होने के लिए ये 45 डिग्री शिफ्ट करेगा क्लॉकवाइज में। तो अगर ये 45 शिफ्ट करेगा तो सबके सब 45 डिग्री शिफ्ट करेंगे। तो सभी डायरेक्शन अगर 45 डिग्री शिफ्ट कर गए तो आपको बताना है कि उस डायरेक्शन में अब जो है मिनट वाली सुई किस दिशा में होगी। देखो मिनट की सुई तो सुई यहीं पे ही रहेगी, तीन पे ही, तो तीन अब किस पे आ गया, पहले किस पे था, ईस्ट पे था, अब किस पे आ गया है, नॉर्थ ईस्ट पे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा। एक तरीका ये हो गया है आपका करने का। एक दूसरा तरीका बता देता हूँ इसी सवाल को करने का, वो मैं घड़ी पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको आ जाएगा एंगल से कैसे करते हैं। आप उनके बीच का कोण निकाल लीजिए और बता दीजिए कि वो कहाँ पे लाई करेगा। चलिए वो भी आसान सा तरीका है, मैं बता दे रहा हूँ। सेम टाइमिंग है कि नौ बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है घड़ी में, और आवर हैंड जो है आपका किस डायरेक्शन में है, वेस्ट में है। तो मिनट वाला हैंड बताना आपका किस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो हम घड़ी में एक देखते हैं, घड़ी में जब भी थीटा निकालना होता है, आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच का डिस्टेंस होता है थीटा, थीटा एंगल होता है। जैसे अब बोल दिया गया नौ बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं, सपोज कुछ ऐसा टाइमिंग होगा आपका, ठीक है, नौ बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं। तो ये जो डिस्टेंस है ना, ये ये वाला थीटा, ये यहाँ से यहाँ तक ये जो थीटा बनेगा, ये थीटा, इसी को बोलते हैं एंगल, इनके बीच का डिस्टेंस बोलते हैं। तो थीटा निकालने का क्लॉक में एक फॉर्मूला होता है, वो होता है mod thirty H minus eleven by two minute. ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी जाता है क्लॉक में, मैं पढ़ाऊंगा क्लॉक का जो है सब जब क्लास लूंगा कैसे ये आता है, thirty H minus eleven by two minute, मतलब जो दिया है नौ और पंद्रह, बस इसमें रखोगे तो यहाँ हो जाएगा थर्टी इंटू नाइन माइनस ग्यारह बाई दो इंटू पंद्रह, तो ये हो जाएगा आपका नौ त्रिक सत्ताईस दो सौ सत्तर, और ग्यारह बाई दो है तो ग्यारह बाई पंद्रह का साढ़े सात कर लो, तो यहाँ आपका आ जाएगा, इसे सब सॉल्व करोगे एक सौ सत्तासी पॉइंट पाँच। तो जब भी आपका थीटा 180 से ज़्यादा आए, क्योंकि यहाँ पे किसी भी घड़ी में मैक्सिमम एंगल तुम्हारा बन सकता है कितने का, इनके बीच का 180, 180 जैसे से ज़्यादा होगा यहाँ पे, तो फिर से हम ये लेने लगते हैं और ये हमारा अलग हो जाता है। ये एंगल जो कहलाता है हमारा, वो क्या कहलाता है जो है, ये अलग से हो जाता है, ये मिनिमम आपका नहीं होता, ये मैक्सिमम डिस्टेंस हो जाता है उस समय थीटा का, ठीक है। तो उस यहाँ पे आ जाते हैं तो एक सौ सत्तासी आ गया, तो 180 से आपका क्या है, ये आपका ज़्यादा है, ठीक है, 360 से 180 से ज़्यादा हो गया। तो जब भी थीटा आपका 180 से ज़्यादा है तो हम इसको 360 से माइनस कर देते हैं। तो हम जब 360 से माइनस कर देंगे तो आपका जो आएगा ये कुछ थीटा जो आएगा, थीटा 360 से हम जब माइनस कर देंगे इसका 187.5 को, ठीक है, तो यहाँ 5 आ जाएगा और यहाँ पे आपका क्या बचेगा 9, तो यहाँ 2 हो जाएगा, ठीक है। <coughs> और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा 7 हो जाएगा, छः आपका छः यहाँ 5 हो जाएगा, आठ सात पंद्रह हो जाएगा, यहाँ पे 172.5 ये आ जाएगा थीटा। जब 360 से माइनस कर देंगे तो तुम्हारा मेन थीटा आ जाएगा, थीटा मिनिमम। थीटा मिनिमम मतलब ये एंगल होता है मिनिमम का डिस्टेंस, और ये हो जाता है मैक्सिमम का डिस्टेंस। जो 187.5 आए क्या आया, मैक्सिमम आया। हमें हमेशा जब उनके बीच में डिस्टेंस निकालना होता है तो वो थीटा मिनिमम ही निकालना होता है, थीटा मिनिमम निकालना होता है। तो अब आ गया थीटा मिनिमम 172.5। तो 172.5 मतलब क्या हो गया कि आपका जो घंटे की सुई है, ठीक है, घंटे की जो सुई है, घंटे की सुई से मिनट की जो सुई है उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कितने का है, एक सौ बहत्तर दशमलव एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच डिग्री का है, ठीक है। तो सपोज करो ये आपका डायरेक्शन नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। तो घंटे की सुई किधर बोला है, वेस्ट की तरफ है।
तो बताओ मिनट की सुई किधर होगी? तो यहाँ से हम क्लॉकवाइज में चलते हैं, क्योंकि ये जो थीटा हम लेते हैं मिनिमम, वो थीटा मिनिमम हम क्लॉकवाइज में लेते हैं हमेशा। थीटा मिनिमम क्लॉकवाइज में लेते हैं, तो क्लॉकवाइज में एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच जाना है, तो एक यहाँ से क्लॉकवाइज में चलेंगे तो ये नब्बे पूरा चलेंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं इसी कोऑर्डिनेट में लाई करेगा, यहाँ तक नहीं पहुँचेंगे हम ईस्ट में, यहीं पहुँचेंगे, इसी में कहीं उसकी मिनट की सुई होगी। तो ये कोऑर्डिनेट कौन सी हो है? नॉर्थ ईस्ट है। तो देखो यहाँ से भी आंसर नॉर्थ ईस्ट आया, और जो मैंने पहला वाला बताया था आपको उससे भी आंसर नॉर्थ ईस्ट आया। तो दो तरीके हैं, आप जिससे चाहे वैसे कर सकते हो। इन सभी चीज़ों का क्लॉक वाला भी आपका जो है लेक्चर पड़ा हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हो कि कैसे वहाँ पे एंगल थीटा निकालते हैं, टाइम डिटर्मिनेशन, एंगल डिटर्मिनेशन, आपका घड़ी का स्लो होना फास्ट होना, सबकी अलग अलग वीडियो पड़ी हुई है, आप लोग वहाँ से देखिए, काफ़ी डिटेल में है, ठीक है, आपको पूरा कॉन्सेप्ट मिल जाएगा वहाँ पे, ठीक। तो ये आपका हो गया घड़ी से रिलेटेड प्रॉब्लम पूरा, ये कॉन्सेप्ट हो गया कि डिस्टेंस डायरेक्शन में कैसे कॉन्सेप्ट पे आते हैं क्वेश्चन। अब हम आपसे बढ़ेंगे आगे कि इसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो PREVIOUS YEAR आपके आए हुए हैं उनको क्वेश्चन कराने की कोशिश करेंगे। अब हम इस पर क्वेश्चन करेंगे धीरे धीरे, और एक जो प्रीवियस हुआ चाहे वो यूके पीसीएस हो चाहे एमपी पीसीएस हो, किसी में भी आया हो उसे करते हैं। चलिए क्वेश्चन सेशन पे आते हैं। क्वेश्चन की पीडीएफ है आपके सामने है, इसे बड़ा करते हैं थोड़ा सा, और एक एक करके क्वेश्चन को आराम आराम से करेंगे, जल्दीबाजी कोई नहीं है, आप लोगों को भी और मुझे भी। काफ़ी टाइम निकाल के आप लोगों के लिए लेक्चर शूट कर रहा हूँ मैं, ज़रूर देखिएगा इसे, आपको फ़ायदा होगा। चलिए क्वेश्चन पढ़ते रहिए, उसके बाद से सॉल्यूशन देखेंगे इसका। दिख रहा होगा आप लोगों को क्वेश्चन में सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ा सा लिखा हुआ है ये आपका, उसके बाद से सभी PREVIOUS YEAR क्वेश्चन है, इसीलिए मैं अठारह नंबर से शुरू किया हूँ। वो जो बुक है उसमें आपका पूरा का पूरा PREVIOUS YEAR क्वेश्चन है, उस बुक से आपको मैं करा रहा हूँ, ताकि इसमें क्या होता है मैक्सिमम UPPCS में PREVIOUS YEAR कहीं ना कहीं आपसे टकरा ही जाता है, और मतलब सेम टू सेम तो क्वेश्चन नहीं है आपका, वही ट्रेंड मतलब जो जिस टाइप से इसमें पूछा है वही आपका हो सकता है मिल जाए क्वेश्चन उसी टाइप का, अलग से कोई नया फ्रेम क्वेश्चन नहीं करेंगे सब, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पे 18 पे क्वेश्चन नंबर है। आपसे क्या बोल रहा है कि यदि एक नक्शे में कुछ शहर हैं इस तरह है कि शहर बी शहर ए से 10 किलोमीटर उत्तर में है, पढ़ते रहिए और बनाते रहिए डायग्राम। देखिए मैंने जो आपको टाइप बताया है, टाइप वन टाइप टू, वो आपसे कभी कभी ऐसा पूछ लेता है। देखिए इसमें नहीं है, ये आपका टाइप वन टाइप टू में नहीं है, ये आपको टाइप थ्री का ही, टाइप थ्री नहीं टाइप फोर बोल सकते हो, जिसमें आपको डायग्राम बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि क्वेश्चन देख के लग रहा है लास्ट में पूछा है कि एच और एफ तक जाने के लिए किस दिशा में चलना पड़ेगा, इतने सारे डायमेंशन लिया है तो आपको डायरेक्ट आपको जो है डायग्राम बनाना पड़ेगा। वहाँ सिंगल एक जो होता है डायमेंशन होता है कि कोई अपने घर से निकल रहा है, यहाँ A B C D E F G H तक ले लिया है इतने डायमेंशन, तो आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा। तो चलिए हम डायग्राम बनाते हुए करते हैं इसको। यदि एक नक्शे में कुछ शहर इस तरह है कि शहर बी शहर ए से 10 किलोमीटर उत्तर में है, तो शहर बी जो है किधर है, 10 किलोमीटर उत्तर में है, किससे, ए से, ठीक है, उत्तर में। शहर सी शहर बी से, ठीक है, शहर सी जो है शहर बी से 10 किलोमीटर पूरब में है। बी से कौन सी जो है कहाँ है, पूरब में है, पूरब में चले गए। ये तो आपको सबको याद ही होगा, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है या वेस्ट होता है, ठीक है। तो ये पूरब में हो गया कितना, 10 किलोमीटर। डी सी से 10 किलोमीटर दक्षिण में है। डी जो है सी से दक्षिण में, मतलब नीचे की तरफ आएंगे, कहाँ तक आ जाएंगे, एकदम ए के बराबर, ठीक है, तभी 10 किलोमीटर आएगा। उसके बाद से बोला ई जो है डी से 10 किलोमीटर दक्षिण में है। ई जो है डी से 10 किलोमीटर दक्षिण में है, तो यहां आ जाएगा ई में है, में है तथा एफ और ई, एफ ई से 5 किलोमीटर पूरब में है। एफ जो है ई से 5 किलोमीटर कहाँ है, पूरब में है, 5 किलोमीटर चले जाओगे। एफ जो है ई से 5 किलोमीटर पूरब में है। उसके बाद से क्या बोल रहा है, इसके अलावा शहर जी शहर ए से 5 किलोमीटर उत्तर में है, ठीक है। शहर ए से कौन है, शहर जी 5 किलोमीटर उत्तर में है। ए से जी जो है 5 किलोमीटर में, इसके हाफ में, हाफ में कहीं ना कहीं, ठीक है, ये पूरा 10 था तो हाफ में कहीं ना कहीं जी होगा 5 किलोमीटर पे ए से उत्तर में। उसके बाद से बोल रहा है 5 किलोमीटर में एच ए से 10 किलोमीटर दक्षिण में है। एच जो है ए से कितने, 10 किलोमीटर, मतलब सेम टू सेम कहाँ आ जाएगा, ई की पोजीशन में एच आ जाएगा 10 किलोमीटर दक्षिण में है। एच से एफ तक जाने के लिए किस दिशा में चलना पड़ेगा, एच से एफ तक जाने के लिए किस दिशा में जाना पड़ेगा, ये सिंपल सी ये दिशा है आपकी, ये कौन सी दिशा है, पूरब है, ईस्ट आपकी। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो इतना तो आपको डायग्राम बनाना ही पड़ेगा हर क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
पी क्यू और आर तीन नगर हैं, ठीक है। पी और क्यू के बीच की दूरी बनाते रहो डायग्राम। पी और क्यू के बीच, क्योंकि यहाँ देखो पूछा गया क्यू आर के बीच कितनी दूरी है, जब भी आपका डिस्टेंस निकालना है आज डायग्राम बनाना जरूरी होगा, ठीक है। बोल रहा है पी क्यू आर तीन नगर हैं, पी और क्यू के बीच की जो दूरी है वो कितनी है, साठ किलोमीटर है जो भी है, जबकि पी और आर के बीच की दूरी, पी और आर के बीच की दूरी कितनी है, अस्सी किलोमीटर है, ठीक है। उसके बाद पी और आर के बीच की दूरी अस्सी किलोमीटर है। क्यू और पी यहां दे दिया है डायरेक्शन, अब क्यू पी के पश्चिम में है, क्यू जो है पी के पश्चिम में और यहाँ पे पी जो है क्यू के पश्चिम में, तो ये अरेंजमेंट नहीं होगा। तब अरेंजमेंट क्या होगा, क्यू यहाँ होगा और पी इसके आगे होगा, ये साठ इसका डिस्टेंस होगा और पी और आर के बीच में अस्सी होगा और ये आपका तब होगा, तब क्यू जो है पी के पश्चिम में होगा और आर पी के दक्षिण में है, आर जो है पी के दक्षिण में होगा। क्यू और आर के बीच कितनी दूरी है ये आपको निकालना है, ये वाला डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो आप सिंपल सी बात है, देखिए ये आठ है, ये छः है, सब में मल्टीप्लाई हुआ कितने का, दस का, ये छः है तो इसमें भी दस का मल्टीप्लाई हुआ है, तो ये कहीं ना कहीं इसमें ये थ्री है, टू इंटू थ्री लिखा हुआ है, और ये आठ है तो टू इंटू फोर लिखा हुआ है, तो चार तीन मिल गया, तो ये कहीं ना कहीं ट्रिपलेट पाँच का होगा और मल्टीप्लाई कितने का है इसमें, बीस का है, क्योंकि दस भी मल्टीप्लाई किया गया और दो भी मल्टीप्लाई किया गया, दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, दस इसमें भी है, ठीक है, और दस इसमें भी है, तो बीस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल इसका डिस्टेंस आ जाएगा बीस पच्चीस सौ, ठीक है, तो आपका हंड्रेड हो जाएगा, क्यू आर कितना हो जाएगा, हंड्रेड किलोमीटर हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसे उससे भी निकाल सकते थे, जैसे यहाँ पे ये मैंने ट्रिपलेट से बता दिया कि ये चार है, ये तीन है, तो ये पाँच होगा। आप सीधे सीधे कर सकते थे, साठ का स्क्वायर और प्लस अस्सी का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा ये साठ का स्क्वायर और अस्सी का स्क्वायर, छत्तीस सौ प्लस चौंसठ सौ प्लस चौंसठ सौ, ठीक है, तो इसको जब प्लस करोगे तो आपका हंड्रेड का स्क्वायर वाला आ जाएगा, तो दो डबल जीरो कट जाएंगे तो सौ आ जाएगा यहाँ पे। तो ये आपका इस टाइप से भी कर सकते हो और उससे भी आपको तुरंत अंदाज़ा लग जाएगा कि ये ट्रिपलेट पे है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पढ़ते रहिए।
क्वेश्चन बोल रहा है, दिख ही नहीं रहा होगा, पढ़ेंगे कहाँ से आप लोग। चलिए अभी दिखा रहा है। हम्म ए अपने घर से प्रारंभ कर, कर पूरब की ओर 20 किलोमीटर चला, जहां उसका मित्र बी उसे मिला। ठीक है, रफ कर लेते हैं ताकि डायग्राम साथ साथ बनाते चलें। ठीक है, ए अपने घर से प्रारंभ कर पूरब की ओर 20 मीटर चला, जहां उसका मित्र बी उससे मिला। ए कहां से चला है? अपने घर से यहां से चला है। किधर चला है? पूरब की ओर चला है, 20 मीटर चला है, जहां उसका मित्र बी उससे मिला, यहां बी मिल जाता है उससे। ठीक है, वे दोनों उसी दिशा में 10 मीटर साथ चलते हैं। 10 मीटर और चले, दोनों के दोनों चले हैं 10 मीटर। चलो भैया चल लो साथ साथ, हम साथ साथ हैं वाला हालत है। तब ए बाईं ओर मुड़ गया जबकि बी दाहिने ओर मुड़ गया। अब देखो ए किस साइड मुड़ा है? बाएं ओर। बाएं मुड़ना एंटी क्लॉकवाइज में, यहां चले जाओ। ए बाएं ओर मुड़ गया, ये ए जा रहा है भाई साहब, और बी जो है दाहिने ओर मुड़ गया, बी जो है दाहिने ओर मुड़ा, इस साइड में मुड़ा बी। ठीक है, और कितने चले? दो और आठ, मतलब ये दो चला है तो ये आठ चला है, मतलब तेज चला है बी, तो ये दो चला तो ये आठ चला है, मतलब थोड़ा इसे और बढ़ा दो भाई साहब। फिर बी बाईं ओर मुड़ा और चार मीटर चला, फिर बाईं ओर मुड़ा, बाईं मुड़ेगा मतलब ये रहा, कितना चला भैया? चार मीटर चला। जिसके बाद अपनी जिसके बाद अपनी दाहिने ओर पाँच मीटर चलकर अपने कार्यालय पहुंचा। फिर ये दाहिने ओर मुड़कर कहाँ पहुंचा? ये टोटल आठ है ना, तो आठ में वो कितना चला? पाँच चला है। अभी पाँच चला है तो कहाँ पहुंच गया है वो? दाहिने मुड़ा है, सॉरी बोला ना कि वो अपने दाहिने ओर मुड़ा है तो पाँच किलोमीटर कार्यालय पहुंचा है। तो यहां से दाहिने मुड़ेगा तो कहाँ आएगा? यहां आएगा पाँच किलोमीटर पे। तो ये इसका कार्यालय हो गया। ठीक है, अब पूछ रहा है आपसे, अभी ए भी चला है, कहेगा मैं क्यों पीछे रहूं। ए दाहिने ओर मुड़ गया और 12 मीटर चलकर अपने कार्यालय पहुंच गया। ठीक है, दाहिने मुड़ा है, सिंपल सी बात है, दाहिने मुड़ना है मतलब क्या हो जाएगा, यहां से दाहिने हाथ में इधर मुड़ोगे कितना चलेगा? 12 मीटर चलेगा। तो चार तो ये चल गया जो ये सेम डिस्टेंस है, और आठ और चल जाएगा। ठीक है, तो चार आठ चार बारह, ये पूरा बारह किलोमीटर चल गया। अब पूछ रहा है क्या ये दोनों कार्यालय के बीच, तो ये अपने कार्यालय पहुंच गए हैं, काम काम कर रहे हैं, और ये अपने काम कार्यालय पहुंच गए हैं, दोनों लोग ऑफिस अपने अपने पहुंच गए हैं। तो दोनों के ऑफिस के बीच का डिस्टेंस आपसे पूछ रहा है, डिस्टेंस क्या होगा। बस आप लोग क्या करो, पाइथागोरस देख लो, बस यहाँ पाइथागोरस काका को लगा दो और निकाल लो। ठीक है, 90 डिग्री हो गया, और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये आपका कितना है, पाँच है, ये आपका डिस्टेंस पूरा का पूरा पाँच है, और ये डिस्टेंस कितना है यहाँ से, दो ये है, आठ ये है, तो टोटल ये दस हो जाएगा।
ये डिस्टेंस 10 हो जाएगा और ये डिस्टेंस 5 हो जाएगी, और ये कितनी होगी, 5 होगी। तो 10 5 15 ये हो जाएगी, 15 का स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा पूरा, 4 हटा दो 8 हो जाएगा, ये 12 था टोटल तो ये 8 हो जाएगा, तो 8 का स्क्वायर, तो 15 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 225, और 8 का स्क्वायर 64, कितना आ जाएगा दो सौ नवासी। दो सौ नवासी किसका स्क्वायर होता है, स्क्वायर रूट होता है 17 का। तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी दोनों ऑफिस की, 17 किलोमीटर इनके बीच का डिफरेंस आ जाएगा। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। यूपीपीएससी, यूपीएससी, यूपीपीएससी नहीं, यूपीएससी में आया हुआ आपका क्वेश्चन देखिए, जब यूपीएससी में आसान सा पूछ रहा है तो हर जगह आपसे आसानी पूछेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 21 नंबर क्वेश्चन हमारा, कोई व्यक्ति 12 किलोमीटर उत्तर की ओर फिर बारह पंद्रह किलोमीटर पूरब की ओर। कोई व्यक्ति है भाई उत्तर की तरफ कितना जाता है, 12 किलोमीटर, फिर वो 15 किलोमीटर पूरब में जाता है, चलो ये 15 किलोमीटर पूरब में चला गया, फिर 19 किलोमीटर पश्चिम में जाता है। अब 19 किलोमीटर पश्चिम में जाएगा तो फिर यहाँ से उसी डायरेक्शन में पीछे आएगा, तो 15 ये और 4 और बढ़ा लें इसे, तो वो पूरा का पूरा 19 हो जाएगा। 19 किलोमीटर ये पश्चिम में यहाँ से हो जाएगा, यहाँ पहुँच गया है वो आदमी। और तब 15 किलोमीटर दक्षिण में जाता है। अब यहाँ से दक्षिण में जाना है, इसको नीचे जाएगा दक्षिण में, दक्षिण यही होगा, ये हमेशा याद रखना, नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, वेस्ट। पेन पेपर पे हमेशा ये डायरेक्शन याद रखना, ऊपर नॉर्थ, ये ईस्ट, ये साउथ, ये वेस्ट। तो ये कितना चला है 15, तो 12 से तो ऊपर ही जाएगा ना भाई साहब, नीचे ही जाएगा और थोड़ा सा, तभी 15 होगा, 3, तो ये टोटल हो जाएगा आपका 15, ये 15 हो गया। वो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, प्रारंभिक बिंदु से पूछ रहा है कितनी दूर है। अब ये इसकी प्रारंभिक बिंदु हो गई, उससे दूरी पूछ रहा है, इसे मिला दो और इसे मिला दो, ठीक है। ये डिस्टेंस आपकी कितनी हो गई 4, जो जितनी है यहाँ पे वो यहाँ पे हो जाएगी। ये टोटल 15 है तो ये 12 है, तो ये कितनी हो जाएगा 12 ये है तो 3 ये होगी, 12 3 15, तो ये कितनी हो जाएगी 4 3 मिल गया तो फिर से ट्रिपलेट मिल गया आपको, तो 5 होगा। तो डिस्टेंस कितना होगा आपका 5 होगा, ऑप्शन ए जो होगा सही होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, बड़ा सा दिख रहा है आपको 22 नंबर क्वेश्चन, इसे करते हैं। बोला कोई एक्स, एक व्यक्ति एक्स है, ऐसे स्थान पर गाड़ी चला रहा था जहां सभी सड़कें या तो उत्तर दक्षिण या पूरा पश्चिम की ओर जाते हुए ग्रिड बनाती थी। मतलब ग्रिड मतलब आपका सिंपल सा चौराहा देख रहे हो, ऐसे ऐसे नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट से की तरफ जाते हुए ग्रिड बना रही है। ये ग्रिड है, प्रणाली बना रही है। जाते हुए ग्रिड बना, सड़कें एक दूसरे से समांतर एक किलोमीटर की दूरी पर हैं। वो दो सड़कों के प्रतिच्छेदन स्थल से गाड़ी चलाना आरंभ कर तीन किलोमीटर उत्तर फिर तीन किलोमीटर पश्चिम में जाता है। तो ठीक है, कोई एक्स है, एक्स और वाई हैं दोनों। कोई एक्स ऐसे स्थान से गाड़ी चला रहा है जहां सभी ग्रिड बनती है और सड़क एक किलोमीटर, वो दोनों सड़कें प्रतिच्छेदन स्थान से गाड़ी चलाना आरंभ कर तीन किलोमीटर उत्तर की तरफ, तीन किलोमीटर पश्चिम और चार किलोमीटर दक्षिण में चला। आगे कौन सा मार्ग उसके आरंभिक स्थान पर वापस ला सकेगा यदि उस मार्ग पर दोबारा ना चले तो। ठीक है, मैं एक सिंपल सा मार्ग मांग लेता हूँ। ये यहाँ से कहाँ चला, पहले तीन किलोमीटर उत्तर की तरफ चला। एक्स जो है जो भी होगा वो तीन किलोमीटर उत्तर की तरफ चला। फिर क्या हुआ है, तीन किलोमीटर पश्चिम गया है, तो ये तीन किलोमीटर पश्चिम चला जाएगा। उसके बाद से चार किलोमीटर दक्षिण गया, चार किलोमीटर दक्षिण मतलब इससे ज़्यादा थोड़ा सा जाएगा, चार किलोमीटर दक्षिण में चला गया। अब बोल रहा है आगे वो कौन सा मार्ग उसे उसके आरंभिक स्थान पर वापस ला सकता है। तो अब देखो यहाँ पहुँचना है उसे, तो ये तो ऐसे जा सकता है, ऐसे करके इस बिंदु पे पहुँच सकता है, तो इसे इतना ट्रेवल करना पड़ेगा। तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा उसे, तीन ये करना पड़ेगा और एक ये करना पड़ेगा। तो टोटल अगर वो चार किलोमीटर, ठीक है, कितना चले वो, ठीक है, देखो उसमें क्या है, तीन और एक चार किलोमीटर चलना होगा, तो चार तो नहीं, तो वो पहले देखो तीन किलोमीटर यहाँ पे है उसकी पोजीशन इस डायरेक्शन में, तो तीन किलोमीटर ये किस डायरेक्शन में जाएगा, पूरब में जाएगा, और एक किलोमीटर किधर जाएगा, उत्तर में जाएगा। तो ऐसा कुछ है क्या, तीन किलोमीटर पूरब एक किलोमीटर उत्तर, ये है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, तीन किलोमीटर पूरब में जाए और फिर एक किलोमीटर उत्तर में जाए, तो बिना इस पाथ को रिवाइज किए वो अपने आरंभिक बिंदु पे पहुंच सकता है। ये सिंपल सा क्वेश्चन था, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना था आपको। क्वेश्चन नंबर तेईस पे पहुंचते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, पढ़िए। चलिए भाई पढ़िए क्वेश्चन को। शहीद और रोहित हैं, एक ही स्थान से विपरीत दिशा में चलना प्रारंभ करते हैं। प्रत्येक एक किलोमीटर के बाद शहीद हमेशा बाएं मुड़ता है और रोहित हमेशा दाएं मुड़ता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सिंपल सा क्वेश्चन है, इसे देख लेते हैं। चलिए, शहीद और रोहित एक ही स्थान से, एक स्थान चूज कर लो, ठीक है, दोनों लोग चलेंगे यहीं से। पहले कौन चलता है, प्रत्येक एक किलोमीटर बाद शहीद हमेशा बाएं मुड़ता है, विपरीत दिशा में चलते हैं पहले तो, ठीक है, दोनों को देख लेते हैं। एक किलोमीटर बाद शहीद हमेशा बाएं मुड़ता है, यहाँ पे मान लो ये शहीद है, ठीक है, ये एक किलोमीटर चला है और ये भी एक किलोमीटर चला, ये शहीद हो गए तो ये कौन हो जाएगा, रोहित हो जाएगा। ठीक, एक किलोमीटर चलने के बाद वो हमेशा बाएं मुड़ता है, शहीद हमेशा बाएं मुड़ता है, तो हमेशा बाएं मुड़ेगा, तो एक इधर चला है पहले विपरीत दिशा में, फिर यहाँ से बाएं मुड़ेगा तो किधर जाएगा, दाहिने तो इधर जाएगा, बाएं इधर जाएगा एक किलोमीटर। और ये दाहिने मुड़ता है हमेशा, तो दाहिने मुड़ेगा तो ये एक किलोमीटर इधर जाएगा। ठीक है, फिर दाहिने मुड़ेगा एक किलोमीटर बाद, तो ये यहाँ पे फिर से पहुंचेगा एक किलोमीटर बाद सेम। और ये यहाँ से बाएं मुड़ेगा, तो बाएं मुड़ेगा मतलब यहाँ से जैसे बाएं मुड़ेगा तो यहाँ से ये आएगा, फिर से उसी स्थान पे ही आ जाएगा बाएं मुड़ने पे। तो अब बताना है कि ये डायग्राम तो बन गया कि कौन सा इसमें कथन सही है। उन दोनों के बीच उनके दो किलोमीटर चल लेने के बाद दूरी चार किलोमीटर हो जाएगी। कहाँ दूरी वूरी चार किलोमीटर कहाँ हो रही है, दोनों तो साथ ही में एक ही पास आ गए हैं। तो ये आपका जो बोल रहा है स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। वे प्रत्येक के तीन किलोमीटर चल लेने के बाद मिलते हैं। अब देख लेते हैं ये कितना चला शहीद, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर और तीन किलोमीटर। ये कितना चला, एक, दो और तीन, मतलब प्रत्येक तीन किलोमीटर चले और मिल गए। सही बात है, दोनों मिल गए हैं यहाँ पे, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन बी सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा हम्म चौबीस नंबर, इसे देखिए, रतन पवन के 40 मीटर दक्षिण पश्चिम में है। ठीक है, रतन जो है पवन के 40 मीटर दक्षिण पश्चिम में है। यदि लल्लन, ठीक है, यदि लल्लन, सिंपल से ये दक्षिण पश्चिम आपका क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट, ये वाला डायरेक्शन, कोई यहाँ है तो यहाँ पे है वो, तो बस यहाँ से देख लेते हैं। रतन जो है पवन से, रतन पवन के, ठीक है, तो यहाँ आप बना लो पवन को, तो रतन यहाँ से इस डायरेक्शन में होगा कि अगर मैं पवन को पूरा मानूं यहाँ पे डायरेक्शन ये ऐसे, तो इस डायरेक्शन में होगा दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट यही होता है। यहाँ से निकाल लो साउथ वेस्ट 40 मीटर। ठीक, यदि लल्लन पवन के 40 मीटर दक्षिण पूरब में है, लल्लन जो है पवन के दक्षिण पूरब मतलब इस वाले कोऑर्डिनेट में होगा 40 मीटर, ये कौन होगा, लल्लन। ठीक है, और ये कौन है, रतन। तो पूछ रहा है तो लल्लन और रतन पूछ रहा है तो लल्लन रतन के किस दिशा में है? जो लल्लन है वह रतन से किस दिशा में, दिशा पूछ रहा है तो रतन पर दिशा बना लो, ठीक है, रतन पे दिशा बना लो। ये नॉर्थ हो गया, ये नीचे साउथ, ये ईस्ट हो जाएगा और ये वेस्ट हो जाएगा। दोनों चालीस चालीस हैं तो इसीलिए ये इसी दिशा में होगा, ईस्ट वाले में। तो ईस्ट दिशा में होगा तो किस दिशा में हो जाएगा? पूरब में हो जाएगा, सेम टू सेम। तो डी पूरब आंसर हो जाएगा इसका। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कृष्णा अपने घर से एक किलोमीटर पूरब की ओर चला। कृष्णा है अपने घर से एक किलोमीटर पूरब में चला, पुनः एक किलोमीटर उत्तर तथा पुनः दो किलोमीटर पूरब, फिर एक किलोमीटर कहाँ चला? उत्तर, फिर एक किलोमीटर, एक किलोमीटर चला उत्तर, फिर पुनः दो किलोमीटर पूरब में। तो यहाँ से फिर से पूरब में जाएगा दो किलोमीटर, ये एक हो जाएगा, ये दो हो जाएगा। फिर तीन किलोमीटर दक्षिण में चला तो एक ये आ जाएगा और दो और आ जाएगा, तो ये दक्षिण में पहुंच गया आपका। और तीन किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, फिर तीन किलोमीटर पश्चिम की ओर गया तो दो तो ये कवर कर लेगा आपका यहाँ तक आने में, और एक और कवर करेगा तो एक में तो ये पूरा कवर हो जाएगा यहाँ तक, ये पूरा एक तीन किलोमीटर था ही, एक ये था और दो ये था। डायग्राम में छोटा छोटा बन, बड़ा छोटा बन गया, उसमें कोई मतलब नहीं है आपका मेन डिस्टेंस लिखने से। ये दो है, ये एक है, टोटल डिस्टेंस तीन हो गई, ठीक है। तो उसने अपने घर पहुंचने के लिए किस दिशा में कितना चलना होगा? अब उसका घर यही तो है कृष्णा का, तो उसे अपने घर पहुंचना है तो ये ये दिशा हो जाएगी, और कितना चलना होगा ये बीच का डिस्टेंस देख लो कितना है। ये टोटल कितना था यहाँ से यहाँ आने में, ये टोटल एक तीन था शायद। दक्षिण में देखो, दक्षिण में कितना है, तीन किलोमीटर दक्षिण में जो गया है तो तीन किलोमीटर ये दक्षिण में था, तो दो तो यहाँ आपका एक ये समाप्त हो गया, बचा ये दो, तो इसका मतलब ये दो किलोमीटर चलेगा किस दिशा में, उत्तर में। तो दो किलोमीटर उत्तर कौन सा ऑप्शन है, डी, तो ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन छब्बीस नंबर UPPCS का क्वेश्चन था ये। इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। आप उत्तर की ओर एक किलोमीटर जाकर दाएं एक किलोमीटर चलें, फिर एक किलोमीटर बाएं चलें, पुनः बाएं एक किलोमीटर चलें, अंत चलें और एक अंत में बाएं दो किलोमीटर चलें, आपका मुंह है। चलिए वही आ गया क्वेश्चन आपका। किस टाइप का ये क्वेश्चन है, पढ़े होंगे तो। उत्तर की एक किलोमीटर गया, उत्तर की तरफ है, ठीक, आप उत्तर की ओर हैं, एक किलोमीटर गया दाएं मुड़ा, फिर एक किलोमीटर गया बाएं मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा। वो जो मैंने आपका टाइप वन बताया था, सेम ये किस पे है, टाइप वन पे हो, और पूछ रहा है कि लास्ट में वो उसका मुख किधर है। तो बस आपको कुछ नहीं, डायग्राम कुछ नहीं बनाना है। पहले किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है वो, नॉर्थ डायरेक्शन को फेस कर रहा है। उसके बाद से क्या मतलब गया, किस कौन सा टर्न लिया, राइट टर्न लिया है, दाएं वाला, ठीक है। उसके बाद से फिर बाएं लिया है, लेफ्ट लिया है, फिर क्या लिया, बाएं लिया है, लेफ्ट लिया है, फिर क्या लिया है अंत में, फिर बाएं लिया है, एक लेफ्ट लिया है, तो अब उसका मुख पूछ रहा है, तो तीन आपके लेफ्ट हैं और एक क्या है आपका राइट है, तो तीन में से एक घटा दोगे तो कितना बचेगा, दो लेफ्ट बचेगा। तो मैंने आपसे बताया था चाहे दो लेफ्ट हो चाहे दो राइट हो, वो हमेशा जिस डायरेक्शन को फेस कर रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में आ जाएगा, चाहे दो लेफ्ट आ जाए चाहे दो राइट आ जाए, ठीक है, चाहे इधर से इधर चलोगे चाहे इधर से इधर से चलोगे तो अपोजिट में आ जाओगे। तो डायरेक्शन क्या हो जाएगी इसकी, साउथ में। तो अब वो किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, दक्षिण दिशा में फेस कर रहा है, ठीक है। दो लेफ्ट आ गया, इसका मतलब वो पहले कहाँ था, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। तो पहले नॉर्थ में था तो दो लेफ्ट चलेगा, तो दो लेफ्ट चला कहाँ से, यहाँ से, तो दो लेफ्ट मतलब एक लेफ्ट और ये दो लेफ्ट, तो अपोजिट डायरेक्शन में आ गया, तो वही दक्षिण हो जाएगा इसका आंसर। अगले चलिए क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। इसमें बोला है एक डाकिया डाकघर से श्री सिंह के घर पहुंचने के लिए उत्तर दिशा में सात किलोमीटर चला, फिर बाएं घूमकर चार किलोमीटर चलकर श्री कुमार, ये देखते रहिए किसके किसके घर जा रहा है वो, श्री कुमार के घर पहुंचा, फिर वहां से दाईं ओर घूमकर तीन किलोमीटर तीन किलोमीटर चलकर श्री शर्मा के घर पहुंचा। तो आपको बताना है श्री शर्मा और श्री सिंह के घरों के बीच की दूरी कितनी है, ठीक है। तो अब इसे मैं डायग्राम से बता रहा हूं कि एक डाकिया श्री सिंह के घर से पहुंचने के लिए उत्तर की तरफ सात किलोमीटर चला, यहाँ बनाते हैं सात किलोमीटर उत्तर की तरफ चला है यहाँ से, तो कहाँ पहुँच गया है, सिंह साहब के घर पहुँच गया है, ठीक है। फिर वहाँ से वो बाएं घूमकर चार किलोमीटर चला, तो बाएं घूमा चार किलोमीटर चला, तो किसके घर पहुंचा है वो, श्री कुमार के घर पहुंच गया, तो मतलब कुमार साहब के घर पहुंच गया। अब यहाँ से वो दाईं तरफ घुमा और तीन किलोमीटर चला, ऊपर की तरफ तीन किलोमीटर दाहिने यहीं जाएगा, और किसके घर यहाँ पे लास्ट में पहुंचता है वो, शर्मा जी के यहाँ पहुंचता है। तो क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है, श्री शर्मा और श्री सिंह के घरों के बीच की दूरी पूछ रहा है। तो ये शर्मा जी का घर है, सिंह साहब का घर है, तो यहाँ से बीच की इसकी दूरी पूछ रहा है, तो ये कितनी होगी, ये तीन है, ये चार है, तो ये कितना होगा, ट्रिपलेट पाँच होगा। तो ऑप्शन आपका कौन सा होगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट बोल रहा है चार सड़क हैं, मैं दक्षिण दिशा से आया हूँ। UPPCS PRE 2013 का क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। चार सड़क है, मैं दक्षिण दिशा से आया हूँ और मंदिर जाना चाहता हूँ। दाहिनी ओर की सड़क मुझे कॉफ़ी हाउस से दूर ले जाती है, कॉफ़ी हाउस से दूर ले जाती है, इस पर पॉइंट करने लायक है। जबकि सीधी सड़क एक कॉलेज की तरफ ले जाती है। मंदिर किस दिशा में है, मतलब चार सड़कें हैं तो कुछ इस तरह ग्रिड बनेगा, ये नॉर्थ हो गया आपका, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। वो बोल रहा है कि मैं दक्षिण से आ रहा हूँ, दक्षिण से ये आ रहा है, और जो उसके किधर? दाहिने की सड़क है, तो दक्षिण से आ रहा है तो उसका राइट हैंड आपका किधर पड़ेगा? ईस्ट की तरफ पड़ेगा, और लेफ्ट हैंड वेस्ट की तरफ पड़ेगा उसका। तो दाहिने की जो सड़क है उसे कॉफ़ी हाउस से दूर ले जा रही है, तो कॉफ़ी हाउस इसका मतलब इस वाले रोड पे है, वेस्ट वाले पे, यहाँ हो गया कॉफ़ी हाउस आपका। और इधर वो जा रहा है तो दाहिने तरफ जब जा रहा है तो उससे कॉफ़ी हाउस से दूर होता जा रहा है। अगर वो सीधा निकल जाता है तो बोल रहा है कि मुझे एक कॉलेज मिलता है, मतलब नॉर्थ में उसे क्या मिलेगा? एक कॉलेज मिलेगा। तो बोल रहा है मंदिर किस दिशा में होगा, तो इस डायरेक्शन में हो गया कॉफ़ी हाउस, यहाँ कॉलेज हो गया, वो इधर से आ ही रहा है तो इधर तो मंदिर होगा नहीं, तो बता क्या ये ईस्ट वाला, तो यहीं पे उसका मंदिर होगा। तो जो आंसर होगा वो कौन सा होगा? पूरब की दिशा में मंदिर उसे मिलेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। यदि किसी घड़ी में समय सवा बारह बजे का है, मैंने जो बताया था आपको घड़ी वाला लास्ट टाइप, इसके कॉन्सेप्ट में देखिएगा कि घड़ी में सवा बारह का टाइम है, सवा बारह मतलब बारह बजकर पंद्रह मिनट। अब इसे दो उससे करते हैं कि ऑप्शन में क्या आपका गिवन है उस हिसाब से इसका आंसर निकलेगा। तो आपकी जो घंटे की सुई है वो पूरब की ओर इंगित करती है, तो मिनट वाली सुई के विपरीत कौन दिशा होगा। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन ध्यान से, दो तो मिनट वाली सुई के विपरीत, मतलब मिनट की सुई का नहीं पूछा कि किस दिशा में होगा, मिनट वाली सुई की विपरीत दिशा पूछ रहा है, ठीक, वो आपको निकालना है। तो सिंपल सा है, एक ये डायग्राम हम बनाते हैं, डायरेक्शन वाला नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। सभी लोग जानते हो कि ये जब घड़ी पे बनेगा तो ये बारह का होगा, यहाँ पे छः होगा और यहाँ पे तीन होगा और यहाँ पे नौ होगा। जब बारह पंद्रह होगा तो आपका मिनट वाली सुई कुछ इस पे होगी, तीन पे मिनट वाली सुई, और आवर एंड कितना कहाँ होगा, ये नॉर्थ से थोड़ा सा इस वाले कोऑर्डिनेट में आएगा कहीं आपका, ये आवर एंड हो जाएगा। तो अब इस पे अगर हम क्वेश्चन करें तो बोला घंटे वाली सुई पूरब की ओर इंगित करती है, तो पूरब इसे करने के लिए ये डायरेक्शन क्या होता है आपका, नॉर्थ ईस्ट होता है। तो अब इसे ईस्ट बनाना है, तो ये यहाँ से शिफ्ट होगा ईस्ट, यहाँ चला जाएगा, तो कितना डिग्री शिफ्ट हुआ, 45 डिग्री शिफ्ट हुआ। किस डायरेक्शन में शिफ्ट हुआ, एंटी क्लॉकवाइज शिफ्ट हुआ, ठीक। तो सभी डायरेक्शन को एंटी क्लॉकवाइज शिफ्ट कर दो, ये नॉर्थ ईस्ट जो है आपका यहाँ शिफ्ट कर दो डायरेक्शन, सभी 45 डिग्री शिफ्ट हो जाएंगे एंटी क्लॉकवाइज में। तो क्या डायरेक्शन बनेगा, ईस्ट यहाँ आ जाएगा, ये नॉर्थ ईस्ट का डायरेक्शन है तो नॉर्थ ईस्ट यहाँ चला जाएगा 45 डिग्री शिफ्ट होके, ये नॉर्थ है तो यहाँ नॉर्थ आ जाएगा, इसके जस्ट अपोजिट में साउथ आ जाएगा, और ये जो आपका साउथ है, ठीक है, यहाँ आ गया, 45 डिग्री सब शिफ्ट हो जा रहा है एंटी क्लॉकवाइज में। देखो ये यहाँ से 45 डिग्री शिफ्ट हुआ, फिर ये जो नॉर्थ ईस्ट था वो 45 डिग्री शिफ्ट हो गया, यहाँ आ गया नॉर्थ ईस्ट यहाँ पे, और नॉर्थ जो 45 डिग्री शिफ्ट हो गया यहाँ आ गया। तो अब नॉर्थ वेस्ट जो है वो यहाँ आ जाएगा, और यहाँ पे वेस्ट था तो वो यहाँ आ जाएगा, और यहाँ पे जो नॉर्थ साउथ वेस्ट था तो साउथ वेस्ट यहाँ आ जाएगा, और ये जो आपका था ये तो साउथ ही रहेगा, यहाँ पे साउथ, यहाँ से साउथ चेंज होके यहाँ पे जाएगा तो साउथ हो जाएगा, और जो ये ईस्ट वाला था ये क्या हो जाएगा आपका साउथ ईस्ट हो जाएगा। ठीक, तो मिनट वाली सुई इसी पे होगी, इस वाले डायरेक्शन में, देखो यहाँ पे है सेम, तो उसी डायरेक्शन में होगी। तो ये डायरेक्शन क्या है, साउथ ईस्ट है, मिनट की सुई के डायरेक्शन है। और क्वेश्चन में पूछ रहा है मिनट के सुई के विपरीत कौन सी दिशा होगी, तो इसके विपरीत कौन सी दिशा आ रही है, नॉर्थ वेस्ट आ रहा है। आपके ऑप्शन में है नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट मतलब उत्तर पश्चिम। देखिए उत्तर पश्चिम आपके कहीं भी ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो इसका मतलब इस कॉन्सेप्ट से नहीं होगा, मगर अगर आपका उत्तर पश्चिम दिया होता तो एग्जैक्ट आंसर वही होता। ठीक है, जब भी आपको आए तो मेन तो यही आंसर तो इसी से निकलेगा जो एग्जैक्ट होगा। अगर आपको ऑप्शन में नहीं दिया है तब आपको क्या करना है, तब आपको उस घड़ी को एक आइडियल मानना है कि आपकी घड़ी जो 12 अगर 15 हो रहा है तो उस समय आपकी जो घंटे की सुई है वो 12 से हट थोड़ी सी हटेगी नहीं, वो 12 पे ही मानिए, और मिनट की सुई 3 पे ही रहेगी। तो इस तरह से इसको क्वेश्चन को करेंगे तब जाके आपका इसमें आंसर मिलेगा। जैसे ये हो गया नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट। ये 12 होता है, ये 3 हो जाएगा, ये 6 हो जाएगा यहाँ पे, और ये 9 हो जाएगा घड़ी में। तो अब हम आइडियल कंडीशन मान के चलेंगे कि अगर 12-15 हो रहा है तो घंटे की सुई एग्जैक्ट 12 पे माने, वैसे होती नहीं है, थोड़ी सी वहाँ से डिफरेंट हो जाएगी, 12 और 1 के बीच में होगी। जो मैंने इसे प्रीवियस वाला केस बताया वो होगा, उससे एग्जैक्ट आंसर निकलता है। इस केस में अब मिनट की सुई 3 पे होगी, ये मिनट हैंड हो जाएगा, यहाँ पे आवर हैंड हो जाएगा। तो अब पूछ रहा है कि अब क्वेश्चन जो बोला उस हिसाब से इसको चेंज कर देते हैं। जब चेंज कर देंगे तो यहाँ नॉर्थ है तो ये चेंज हो जाएगा कहाँ, बोला घंटे वाली, ये घंटे की सुई है और ये मिनट की सुई है, तो घंटे की सुई किस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में, तो ये ईस्ट हो गया। इसका मतलब ये कितना शिफ्ट हुआ, एंटी क्लॉकवाइज में 90 डिग्री शिफ्ट हुआ। तो वैसी तरह सब डायरेक्शन 90 डिग्री शिफ्ट हो जाएंगे। यहाँ नॉर्थ था तो यहाँ नॉर्थ हो जाएगा, यहाँ वेस्ट था तो यहाँ वेस्ट हो जाएगा, ये साउथ था तो साउथ यहाँ चला जाएगा। ठीक, तो ये पूरा आपका डायरेक्शन हो गया। तो अब मिनट की सुई किधर में है, साउथ में है। इसकी विपरीत दिशा कौन सी है, नॉर्थ है। तो वो देखिए ऑप्शन में दिया है इसकी विपरीत, हाँ दिया है ऑप्शन डी, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो जब भी आपका ऐसा केस हो जहां आपका मेन आंसर ना आ रहा हो उस हिसाब से करने से, तो आप ऑप्शन को देखिएगा कि ऑप्शन में क्या दिया है, तो उसको आप आइडियल कंडीशन मान लीजिएगा। जैसे अब आपसे पूछ ले बारह बज के बीस मिनट, तो बारह बीस में जानते हो बारह और एक के बीच में घंटे की सुई होगी और बीस पे चार पे होगी। तो इस केस में अगर आपका आंसर नहीं निकलता, आप जब दोनों के बीच का लेते हो केस, तो आपको सिंपल मान लेना है कि जो बारह बजे का टाइम है वो घंटे की सुई एग्जाम्प्ट बारह पे है और मिनट की सुई किस पे है, चार पे है। तो हो सकता है वो ऑप्शन जो दिया उससे मैच खा जाए आपका। चलिए आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, UPPCS 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, बोल रहा है पढ़िए। एक व्यक्ति अपने घर से दक्षिण दिशा की ओर 10 किलोमीटर चलता है।
फिर वो दाहिने मुड़कर 6 किलोमीटर चलता है और पुनः दाहिने मुड़कर 10 किलोमीटर चलता है। अंत वो दाहिने घूमता है और 5 किलोमीटर चलता है। वह अपने प्रस्थान बिंदु से कितनी दूरी पर है? मतलब स्टार्टिंग पॉइंट से पूछा है तो ये केस कौन सा हो गया, फोर्थ वाला केस हो गया, मैंने जो बताया था आपको। तो फोर्थ केस में क्या है, आपको जब भी या तो डिस्टेंस या तो direction with respect to the starting point निकालना होता है तो आपको डायग्राम की जरूरत पड़ती है। चलिए हम बनाते हैं डायग्राम को। एक व्यक्ति अपने घर से दक्षिण दिशा में जाता है, दक्षिण दिशा में किधर, नीचे की तरफ जाएगा। डायरेक्शन याद रखना हमेशा, ये नॉर्थ होता है, पेपर में जब भी हम डोनेट करते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। तो दक्षिण दिशा में कितना चलता है, 10 किलोमीटर चलता है। फिर वो दाहिने मुड़ता है, दाहिने मतलब यहाँ से क्लॉकवाइज में रोटेट करेगा तो यहाँ आ गया दाहिने मुड़ा, कितना चला, 6 किलोमीटर चला। फिर पुनः दाहिने मुड़ता है और 10 किलोमीटर चला, पुनः दाहिने मुड़ा तो फिर 10 किलोमीटर चला। तो सेम एग्जैक्ट जो पोजीशन यहाँ होगी जो वही होगी। और दाहिने घूमता है और 5 किलोमीटर चलता है, पूरे क्लॉकवाइज में रोटेट कर दो, ये 5 किलोमीटर हो गया। यहाँ से यहाँ के बीच की डिस्टेंस, ये फाइन आपका स्टार्टिंग पॉइंट था, स्टार्टिंग पॉइंट, और ये आपका फाइनल पोजीशन हो गया। तो अब पूछ रहा है इनके बीच की दूरी क्या है, तो अगर ये पूरा 6 है तो एक ये बचेगा, तो यही 1 किलोमीटर की दूरी हो जाएगी। तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 31। यदि दक्षिण पूरब उत्तर हो जाता है, सेम घड़ी के तर्ज पे ये क्वेश्चन होगा। इसमें डायरेक्शन की जो शिफ्टिंग हो जाती है, जैसे वहां भी शिफ्ट होता है ना कि बोलता है घंटे की सुई उत्तर में हो जाए दक्षिण में हो जाए, तो उसमें भी रोटेट करते हो, सेम ऐसे ही इसमें भी रोटेट करना है आपको। यदि दक्षिण पूरब दो हम बनाएंगे आपको, एक डायरेक्शन ये है मेन आपकी जो, ये नॉर्थ हो जाएगी, ये साउथ हो जाएगी, ये ईस्ट हो जाएगी और ये वेस्ट हो जाएगी। इसके बीच का डायरेक्शन सभी लोग जानते हो, सब 45 डिग्री पे जो होता है नॉर्थ ईस्ट होता है, ये साउथ वेस्ट होता है इसके अपोजिट में, और ये क्या होगा आपका, ये साउथ ईस्ट होगा, और यहाँ वाला डायरेक्शन क्या होगा, नॉर्थ वेस्ट होगा। क्वेश्चन क्या पूछ आपसे बोल रहा है कि वो ध्यान रखिए, बोल रहा है कि अगर दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाता है, दक्षिण पूर्व आपका ये है, ये किसके बराबर हो जाए, नॉर्थ हो जाए। तो नॉर्थ होने के लिए क्या होगा, इस नॉर्थ को यहां से यहां आना पड़ेगा, कितना डिग्री आना पड़ेगा, 90 प्लस 45, 135 डिग्री क्लॉकवाइज आना, रोटेट होना पड़ेगा इस नॉर्थ को, तभी ये साउथ ईस्ट जो होगा दक्षिण पूर्व आपका होगा वो उत्तर होगा। तथा उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाए, उत्तर पूर्व मतलब ये वाला जो डायरेक्शन है उत्तर पूर्व नॉर्थ ईस्ट, ये क्या हो जाए, वेस्ट हो जाए, पश्चिम हो जाए। तो इस वाले डायरेक्शन को उठ के कितना जाना पड़ेगा क्लॉकवाइज में, 135 डिग्री जाना पड़ेगा। इसका मतलब कि इसमें जितने भी डायरेक्शन है आपके 135 डिग्री क्लॉकवाइज में शिफ्ट हो जाएं तो आपकी दिशा जो भी होगी सब नई एक दिशा मिलेगी। तो हम देख लेते हैं, तो सभी को शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जो आपसे पूछा है बस उसमें मैं बता दे रहा हूँ एक छोटा सा ट्रिक कि कैसे करोगे, सब परिवर्तित हो जाती है। तो पश्चिम के लिए क्या दिशा होगी, पश्चिम आपसे पूछा है ना, पश्चिम कौन कौन सी दिशा में बदल के जाएगा।
ठीक है, तो जैसे क्या होता है, जैसे बोला ना कि ये साउथ ईस्ट नॉर्थ हो जाए तो हमें पूछ रहा वेस्ट क्या होगा, ठीक है, जो है पश्चिम क्या होगा। तो अभी हम यहाँ से नॉर्थ से साउथ ईस्ट आए हैं तो 135 डिग्री क्लॉकवाइज में आए हैं। तो जहाँ आपसे ये क्वेश्चन पूछे कि किस ये दिशा कौन सी होगी, कोई भी दिशा पूछे, उत्तर कौन सी हो जाएगी, दक्षिण कौन सी हो जाएगी, तो यहाँ पूछ रहा पश्चिम के लिए क्या दिशा होगी। तो हम क्या करेंगे, जो पश्चिम है, जो हमारा वेस्ट है, वहाँ से एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि ये क्लॉकवाइज था उसके जस्ट विपरीत में चलेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वो दिशा कौन सी होगी। ठीक है, तो यहां से जब हम विपरीत चलेंगे, इसके विपरीत दिशा में, क्योंकि क्लॉकवाइज चलेंगे तो ऐसे जाएंगे और एंटी क्लॉकवाइज ही उतना ही रोटेट करेंगे 135 डिग्री। ठीक है, तो 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे तो यहां से देखो 135 डिग्री गए तो कहाँ चले गए, साउथ ईस्ट में चले गए। तो ये हमारा डायरेक्शन क्या है, साउथ। तो जो हमारा वेस्ट होगा वो क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट हो जाएगा। साउथ ईस्ट मतलब दक्षिण पूर्व, साउथ ईस्ट हो जाएगा। तो दक्षिण पूर्व कहाँ है आपका, ऑप्शन सी में हो जाएगा। बस ये ध्यान रखना कि जैसे इसमें दिया है कि दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाए, तो दक्षिण पूर्व ये है साउथ ईस्ट, ये उत्तर हो जा रहा है, यहाँ से नॉर्थ जो है चेंज होके यहाँ पे आ गया है आपका। ठीक है, ये जो डायरेक्शन है साउथ ईस्ट, ये नॉर्थ आपका आ गया है यहाँ पे। ठीक, उसके बाद से बोल रहा है कि यहाँ पे नॉर्थ आ गया है, तो बोल रहा है कि आपसे कि पश्चिम कौन सा दिशा होगा, तो ये यहाँ से जो डायरेक्शन चेंज होके यहाँ पे आई है वो क्लॉकवाइज आई है, और पूछ रहा है आपसे पश्चिम कौन सी दिशा होगी। ठीक, तो पश्चिम कौन सी दिशा होगी उसके लिए क्या करोगे, ये क्लॉकवाइज था तो हम उसको क्या करेंगे, एंटी क्लॉकवाइज घुमा देंगे। तो जब हम पश्चिम को एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो देखिए हम कहाँ पहुँचते हैं, साउथ ईस्ट में पहुँचते हैं, जो ओरिजिनल में साउथ ईस्ट है, क्योंकि ये तो वेस्ट में है ही है, ये घुमाएंगे 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज तो साउथ ईस्ट हो जाएगा। तो हम बोल देंगे कि हमारा जो ये वेस्ट है वो क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। या आप डायरेक्ट ऐसे कर सकते हो कि पूरे पूरे को सभी डायरेक्शन को 135-35 डिग्री घुमा दो क्लॉकवाइज में, जैसे ये देखो, ठीक है, नॉर्थ यहाँ आ जाएगा, यहाँ से शिफ्ट होके 135 डिग्री, यहाँ से शिफ्ट होके नॉर्थ यहाँ पे आ गया। ठीक, अब नॉर्थ यहाँ पे है तो इसके विपरीत में साउथ हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे ईस्ट होता है, देखो यहाँ पे ईस्ट होता है, यहाँ पे ईस्ट होता है तो ये चेंज हो जाएगा, ये कहाँ पे 135 डिग्री रोटेट करेगा क्लॉकवाइज में तो 90 और यहाँ पे ईस्ट आ जाएगा, यहाँ ईस्ट तो यहाँ वेस्ट हो जाएगा आपका।
ठीक है, आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे वेस्ट हो जाएगा। उसके बाद उसके बाद ये देखो यहाँ पे वेस्ट हो गया। उसके बाद क्या होगा कि जो अब सब ये मेन मेन डायरेक्शन हो गए, अब जो सब डायरेक्शन है, सब डायरेक्शन जैसे यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट होता है, ये आपका क्या होता है नॉर्थ ईस्ट, ये भी 135 डिग्री टर्न करेगा, तो ये नॉर्थ ईस्ट वाला डायरेक्शन है, यहाँ पे ये होता है नॉर्थ ईस्ट, ये 135 डिग्री टर्न करेगा तो कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा नॉर्थ और ईस्ट के बीच में। तो ये नॉर्थ ईस्ट हो गया, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में कौन सा डायरेक्शन आएगा, नॉर्थ ईस्ट। ऐसे साउथ और वेस्ट के बीच में कौन सा डायरेक्शन आएगा, साउथ वेस्ट अपोजिट में। अब इसमें साउथ और ईस्ट के बीच में कौन सा डायरेक्शन आएगा, साउथ ईस्ट। और इसमें यहाँ पे कौन सा डायरेक्शन आएगा आपका, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में, नॉर्थ वेस्ट। तो ये हो गया आपका डायरेक्शन, सभी 135 डिग्री से शिफ्ट हो गए हैं। तो वही पूछ रहा है कि पश्चिम कौन सी दिशा होगी, तो पश्चिम देखो ये मेरा पश्चिम था ओरिजिनल में, ये देखो यही डायरेक्शन तो पश्चिम होती है, तो वो कौन सी दिशा हो गई अब, साउथ ईस्ट हो गई है, दक्षिण पूर्व हो गई, तो ये हो गया। ये भी कर सकते हो और इस तरह से भी कर सकते हो कि जो दिया है उसको देख लो, ये क्लॉकवाइज में है, और जिसका पूछ रहा है कि पश्चिम कौन सी दिशा हो गई, तो वहाँ से हम पश्चिम से एंटी क्लॉकवाइज चल देंगे और जहाँ पे आएंगे वही हम बोल देंगे आंसर हो जाएगा साउथ ईस्ट, या सभी को रोटेट कर लो, दोनों तरीके से कर सकते हैं आप। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ठीक है। एक व्यक्ति एक निश्चित बिंदु से दक्षिण की ओर पंद्रह मीटर चलता है, किसी बिंदु से दक्षिण की तरफ पंद्रह मीटर चलता है और वहां से फिर बारह किलोमीटर उत्तर चलता है, मतलब पंद्रह गया फिर उसी तरफ रिवर्स हो जाएगा बारह किलोमीटर उत्तर की तरफ। चलिए इसे डायग्राम बनाते हैं और इसे करते हैं क्वेश्चन को। कब आया ये, यूके पीसीएस का, उत्तराखंड पीसीएस का है। इसमें बोल रहा है कि एक व्यक्ति किसी बिंदु से दक्षिण की तरफ पंद्रह किलोमीटर जाता है, ठीक है, पंद्रह मीटर जाता है, वहां से बारह किलोमीटर उत्तर जाता है, बारह किलोमीटर उत्तर गया तो मतलब ये डिस्टेंस जो होगी आपकी बारह हो जाएगी। ये आपकी स्टार्टिंग पॉइंट है, याद रखना, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट है। उसके बाद से यहाँ से चार किलोमीटर पश्चिम में जाता है, पश्चिम ये हो गया चार किलोमीटर, चार मीटर का आपका। फिर पूछ रहा है आपसे कि वो निश्चित बिंदु से कितनी दूर पे और किस दिशा में है, मतलब इस बिंदु से कितनी दूर और किस दिशा में है, ये डिस्टेंस पूछ रहा है आपसे। तो ये चार है तो ये बारह, टोटल पंद्रह था, ये बारह हो गया तो ये कितना हो जाएगा तीन, तो चार तीन, तो ये कितना हो जाएगा पाँच। कितनी दूरी तथा किस दिशा में है, दिशा पूछ रहा है यहाँ से स्टार्टिंग से, तो स्टार्टिंग पे डायरेक्शन बना लो, ये नॉर्थ होता है, नीचे साउथ और ये वेस्ट, ये ईस्ट, तो ये बीच से आ रहा है ये डायरेक्शन, तो ये कौन सा डायरेक्शन हो जाएगा आपका, साउथ वेस्ट हो जाएगा। तो पाँच किलोमीटर साउथ वेस्ट में है, तो पाँच किलोमीटर साउथ में दक्षिण पश्चिम में है, तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के बढ़ हैं थर्टी थ्री, एक व्यक्ति योग कर रहा है, ठीक है, योगासन कर रहा है, ये भी यूके पीसीएस का है। सिर नीचे और पाँव ऊपर है, उसका मुंह पश्चिम की ओर है। ठीक है, मतलब ये डायरेक्शन है आपका नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। जब योग कर रहा है तो इसका जो मुख है वो पश्चिम की तरफ है और पैर ऊपर की तरफ है। उसका बायां हाथ किस दिशा में होगा, बोल रहा है कि उसकी स्थिति आपको बताना, बायां हाथ किस दिशा में है। तो उसके लिए क्या मानो कि इसको जस्ट रिवर्स मान लो कि ये आदमी खड़ा होकर किस डायरेक्शन में हो गया, ईस्ट की तरफ फेस कर रहा है। ऐसे क्वेश्चन में जब भी उल्टा आदमी बोले तो जिस डायरेक्शन में बोले कि वो पश्चिम की तरफ उसका मुख है, तो समझ लो अब वो सीधा हो गया है और उसका जो मुख है वो ईस्ट की तरफ फेस कर रहा है, तो उसका राइट और लेफ्ट हैंड देख लो किधर होगा। तो ईस्ट की तरफ आप फेस करके देखिए, आपका जो राइट हैंड होगा इस साइड में पड़ेगा और जो लेफ्ट हैंड होगा वो किधर पड़ेगा, इस साइड में पड़ेगा लेफ्ट हैंड। तो लेफ्ट हैंड आपका किधर होगा, नॉर्थ में होगा। तो वही पूछ रहा बायां हाथ किधर होगा, नॉर्थ में, तो मतलब ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा 34, एक व्यक्ति पूरब की ओर एक किलोमीटर चलता है और फिर दक्षिण की ओर मुड़कर पांच किलोमीटर चलता है। चलो देखते हैं क्वेश्चन। जैसे जैसे बोला, एक व्यक्ति है पूरब की ओर एक किलोमीटर चलता है, पूरब की ओर एक किलोमीटर चला, फिर दक्षिण की ओर मुड़कर पाँच किलोमीटर चलता है, दक्षिण की ओर मुड़कर पाँच किलोमीटर चला, फिर पुनः पूरब की ओर मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, पूरब की ओर फिर दो किलोमीटर चलता है, फिर वह उत्तर की ओर मुड़कर नौ किलोमीटर चलता है। अब नौ किलोमीटर चलेगा तो पाँच ये पूरा करेगा और चार और जाएगा। ठीक है, तो टोटल ये हो जाएगा डिस्टेंस नौ किलोमीटर की चलता है। फिर वह प्रारंभिक स्थान से कितना दूर है, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट ये है, ठीक, और ये फाइनल है उसका, तो यहाँ से यहाँ का दूरी पूछ रहा है आपसे, मिला लो ये, इसे इसे मिला लो, ठीक है, ये 90 डिग्री बन गया, पाइथागोरस लगा दो। ये डिस्टेंस कितनी है, एक है, ये कितनी है, दो है, तो ये पूरा टोटल कितना हो जाएगा, तीन, और ये कितना हो जाएगा, ये पूरा नौ है, ये पाँच होगा तो ये चार हो जाएगा, चार तीन तो ये फिर से पाँच आ गया ट्रिपलेट से। तो आपसे सिर्फ दूरी पूछी है तो कितना हो जाएगा, पाँच किलोमीटर, तो ऑप्शन सी होगा जो करेक्ट होगा। UPPCS 2012 का क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। हम्म, चलिए, ये भी UPPCS PRE 2012। एक व्यक्ति दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़ा हुआ है, वो घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में, देखिए रोटेशन से आ गया ये क्वेश्चन, 135 डिग्री घूमता है, मुड़ता है और फिर घड़ी की सुई की दिशा में 180 डिग्री मुड़ता है। अब वो किस दिशा में खड़ा है, इसमें भी आपसे कोई स्टार्टिंग के रिस्पेक्ट में कुछ पूछा नहीं है, डायरेक्ट आपसे पूछ रहा है कि इतना मुड़ा। मैंने आपसे पहले भी बताया था कि लेफ्ट टर्न और राइट टर्न सेम बराबर होते हैं किसके, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन के। तो आपसे जैसे जैसे बोल रहा है कि जो भी रोटेशन हो पहले एक बार लिख लो। जैसे इसमें बोला कि घड़ी सुई की विपरीत दिशा में, घड़ी की सुई की विपरीत दिशा मतलब एंटी क्लॉकवाइज कितना चला है वो 135 डिग्री घुमा है। पहले तो उसकी स्टार्टिंग डायरेक्शन लिख लो, किधर है, साउथ की तरफ फेस किया हुआ है, ठीक है।
तो 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज है, उसके बाद से क्या है, फिर वह घड़ी की सुई की दिशा में, घड़ी की सुई की दिशा मतलब क्लॉकवाइज कितना मुड़ता है, 180 डिग्री मुड़ता है, ठीक है, ये क्लॉकवाइज का हो गया। तो इसमें से माइनस कर दो तो 180 डिग्री क्लॉकवाइज है और 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है, माइनस करोगे तो कितना आएगा, 45 डिग्री क्या आएगा, क्लॉकवाइज आएगा, जिसका वेटेज ज़्यादा होगा वही यहाँ लिखा जाता है। तो 45 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करेगा वो, बस उसका यही फाइनल है। तो अगर वो साउथ की तरफ फेस किया हुआ है, ये आपका डायरेक्शन नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। अगर कोई व्यक्ति साउथ की तरफ फेस किया हुआ है तो उस अगर तो क्या कितना घूमना है उसको, 45 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमना है। तो घड़ी की दिशा में अगर 45 डिग्री घूमेगा यहाँ से देखो साउथ से, तो घड़ी की दिशा में तो कहाँ पहुँच जाएगा, वेस्ट की तरफ पहुँच जाएगा। तो इसका मतलब वो किस दिशा में है, पश्चिम की दिशा में है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 36। आकाश ने सीधे दक्षिण की ओर 4 किलोमीटर की यात्रा की, ठीक है, कोई आकाश है भाई, आकाश भी आजकल यात्रा कर रहा है। फिर बाएं मुड़कर उसने सीधे 6 किलोमीटर की यात्रा की तथा फिर उसने दाईं ओर सीधे 4 किलोमीटर की यात्रा की। अब वो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, चलिए लगाइए सभी लोग, ठीक है। अब जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला है वैसे वैसे हम करते चलेंगे इसे। आकाश ने सीधा दक्षिण की तरफ, चलो ये हो गया दक्षिण की तरफ कितना चला है भैया, 4 किलोमीटर, ठीक है। फिर बाएं मुड़ा है, सीधे 6 किलोमीटर चला है। बाएं मतलब इस डायरेक्शन में जाएगा अपने बाएं हाथ में, कितना चला है, 6 किलोमीटर चला है, इसे और बढ़ा देते हैं, 6 किलोमीटर हो गया यात्रा की। तथा उसने फिर दाएं और सीधे 4 किलोमीटर चला। अब यहाँ से दाहिने तरफ मुड़ेगा तो कितना चलेगा, 4 किलोमीटर चलेगा फिर से। ये तो हो गया उसका यात्रा। अब वो अपने प्रारंभिक बिंदु से, मतलब स्टार्ट कहाँ से किया था, यहाँ से, ये इसकी स्टार्टिंग पॉइंट हो गई और फाइनल पॉइंट क्या हो गया, ये हो गया। अब पूछ रहा है कितनी दूरी पर है, बस दोनों को मीट करा दो डिस्टेंस को, ठीक है। अब आपको ये डिस्टेंस निकालना है, उसके लिए कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। ये कर लो, इसे बढ़ा लो, थोड़ा एक्सटेंड कर लो, ये लो मैंने बढ़ा दिया। तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये 6 हो जाएगी। जितनी डिस्टेंस ये होगी 6 किलोमीटर वाली, सेम डिस्टेंस ये हो जाएगी। और ये कितनी हो जाएगी, जस्ट इसके बराबर हो जाएगी जितना ये है 4, तो ये हो जाएगा 4, ये 6 आपका नीचे वाला बेस पता चल गया। और ये कितना हो जाएगा, ये ये कितना था, ये भी 4 था, तो ये टोटल कितना हो जाएगा आपका 8, पूरा हो जाएगा 8। जो आपकी परपेंडिकुलर है ये, और ये आपका बेस जो हो जाएगा छः, तो ये कितना होगा हाइपोटेनियस, तो आप बस निकाल लीजिए अंडर रूट में आठ का स्क्वायर और प्लस छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा चौंसठ प्लस छत्तीस, तो चौंसठ प्लस छत्तीस कितना हो जाता है भाई सौ, और सौ किसका अंडर रूट होता है, स्क्वायर रूट होता है टेन का, ठीक। तो आंसर क्या हो जाएगा दस किलोमीटर, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। एमपीपीसीएस प्री 2018 का है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, पढ़िए क्वेश्चन, देखिए क्या कह रहा है। कंचन बिंदु ए पर खड़ा है और उसका मित्र बिंदु कुमार है कोई, उसका बिंदु जो है वो किस पे खड़ा है, बिंदु बी पर है, जो कंचन के ठीक पूरब दिशा में है। कंचन सीधे उत्तर दिशा की ओर चलना आरंभ करता है, ठीक उसी समय कुमार भी कंचन की दुगुनी गति से सीधे चलना आरंभ कर लेता है, स्पीड इसकी तेज है। और कंचन से पाँच किलोमीटर चलने के बाद, ठीक है, कंचन और कुमार दोनों एक दूसरे से मिल जाते हैं। तो ए और बी के बीच की दूरी कितनी है, ठीक है, ए और बी के बीच की दूरी आपको निकालना है। चलिए आप कंचन जो है बिंदु ए पे है, कोई एक बिंदु ए ले लेते हैं, और उसका मित्र कुमार बिंदु बी पर जो कंचन के ठीक पूरब पे है, कंचन यहाँ है, कैसे डिनोट कर दें, और जो उसका जो दोस्त है कुमार वो उससे पूरब में है बी में, ठीक। ये कौन सा है, कहाँ कौन है, ये कुमार है, दोनों को कैसे नहीं, इसको कुमार पूरा लिख देते हैं, ठीक है। अब बोल रहा है कहाँ से कि कंचन सीधे उत्तर दिशा में चलना आरंभ करता है, ठीक उसी समय कुमार भी चलता है, दोनों सेम टाइम पे चलते हैं, मतलब दोनों में स्पीड में अलग अलग है। तो जब कंचन पाँच किलोमीटर उत्तर चल लेता है, देखो ये पाँच किलोमीटर सीधे चला, पाँच किलोमीटर उत्तर में यहाँ पहुँचा, तो उसकी दुगुनी स्पीड से, क्योंकि चलने दोनों टाइमिंग जो है सेम स्टार्ट करते हैं, तो ये भी निकलेगा उसी टाइम से, तो और वो यहीं पे मीट करता है इससे, ठीक है। कुमार जो है कंचन से यहाँ पे मीट कर जाता है, तो ये हो जाएगा डिस्टेंस, तो वो डिस्टेंस होगा क्या आपका, इसके दु, दुगनी स्पीड है, इसका मतलब जितने टाइम में इसने ये पाँच किया है उस, तो ये कितना कवर कर लेगा, दस किलोमीटर कर लेगा कवर, क्योंकि इसकी स्पीड इससे दुगुनी है, ठीक। तो ये दस किलोमीटर हो जाएगा, ये पाँच किलोमीटर हो गया, और ये डिस्टेंस आपसे पूछ रहा है, इसको मान लो एक्स, तो पाइथागोरस लगा दो इस पर, आपको ये पता है परपेंडिकुलर हाइपोटेनस पता है, बेस पता करना है, तो क्या करते हो, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर बराबर टेन का स्क्वायर, ठीक। तो अब क्या होगा यहाँ पे, x square hundred minus twenty five, ठीक है, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फाइव तो कितना आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर पचहत्तर। एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगा अंडर रूट सेवेंटी फाइव, तो इसके क्या होगा पच्चीस, तो यहाँ पचहत्तर होता है तो पाँच बाहर हो जाएगा और अंडर रूट में थ्री हो जाएगा। तो ये जो होगा फाइव अंडर रूट थ्री, ये एक्स की वैल्यू आ जाएगी। फाइव अंडर रूट थ्री कौन सी है, ऑप्शन ए है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसमें बेस आपका पूछा था, आसान सा था। चलिए अब आते हैं, बड़ा सा क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आपका, जो इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए तो जब भी ये आपका इस टाइप का क्वेश्चन हम आता नहीं है, बहुत कम ही आता है UPPCS ओसीएस में, क्योंकि ये बड़ा होता है, इसमें कम से कम टाइम जाएगा, तो दो से तीन या क्वेश्चन पूछेगा। और मैक्सिमम आपसे किसी भी आयोग में यूपीपीसीएस के आयोग के क्वेश्चन में एक दो ही क्वेश्चन डिस्टेंस डायरेक्शन के होते हैं। तो ये एमपीपीसीएस प्री का 2016 का क्वेश्चन है, ये स्टेटमेंट टाइप का क्वेश्चन है, पजल टाइप का, उसको करते हैं, अरेंजमेंट करना होता है, बाकी कुछ नहीं होता। एक बार अरेंजमेंट हो गया, आपके जितने भी क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं वो आराम से आंसर निकल जाते हैं। अरेंजमेंट करने में ही आपका एक मिनट दो मिनट लग सकता है। चलिए अरेंजमेंट करते हैं इसे, जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला वैसे वैसे हम करते चले जाएंगे। जितने लोग हैं A B C D E F G H I, नौ घर हैं इसमें पूरा, ठीक है। सी बी के से दो किलोमीटर पूरब में है, ठीक है। सी जो है बी से दो किलोमीटर पूरब में है, हो गया। ए बी से एक किलोमीटर उत्तर में है, ए जो है बी से एक किलोमीटर उत्तर में है, ठीक है। उसके बाद एच जो है ए से दो किलोमीटर दक्षिण में, एच जो है ए से दो किलोमीटर दक्षिण में है, तो एक किलोमीटर तो यही और एक किलोमीटर और, ठीक है, एक किलोमीटर और, तो यहाँ हो जाएगा एच। जी एच से एक किलोमीटर पश्चिम में है, जी जो है एच से एक किलोमीटर पश्चिम में है, ठीक है। जबकि डी जो है जी से तीन किलोमीटर पूरब में है, डी जो है जी से तीन किलोमीटर पूरब में है, तो मतलब एक तो ये हो गया पूरब में, और तो दो किलोमीटर ये हो जाएगा पूरा का पूरा, तभी यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका डी, तीन किलोमीटर इसके पूरब में हो जाएगा जी के। अगला है एफ जी से दो किलोमीटर उत्तर में है, एफ जो है किससे, जी से दो किलोमीटर उत्तर में है, तो एफ यहां होगा, कहां होगा, ए वाले स्थान पे, दो किलोमीटर उत्तर, ये देखो क्योंकि ये एक और ये एक, ठीक है, दो किलोमीटर उत्तर में हो गया। आई बी, आई जो है बी और सी के ठीक मध्य में है, आई जो है बी और सी के ठीक मध्य में है, मतलब यहां होगा आई, मतलब एक किलोमीटर इसके और एक किलोमीटर इससे। उसी तरह ई एच और डी के मध्य में है, ई दो है एच और डी के मध्य में है, मतलब यहाँ ई हो जाएगा तो एक किलोमीटर यहाँ से और एक किलोमीटर यहाँ से, इन दोनों के मध्य में। तो ये अरेंजमेंट हो गया। अरेंजमेंट करने में जितना भी टाइम लगाओ तुम लोग करोगे तो तेज़ी से ही करोगे। मैं एक एक चीज़ लेके चल रहा था। फिर अब क्वेश्चन देखो, ई और जी के बीच की दूरी होगी, किसके बीच की? ई और जी, ई यहाँ है और जी यहाँ है, तो एक किलोमीटर तो ये हो गया और एक किलोमीटर ये हो गया, तो दूरी कितनी हो गई? दो किलोमीटर की हो गई इनके बीच की दूरी। तो बस आंसर हो जाएगा option A. Question number thirty nine, question number thirty nine में है ई और आई के बीच की दूरी होगी, देख लेते हैं ई और आई, ई और आई के बीच की दूरी कितनी है? ये यहाँ आई है और ये ई है, ये जितनी डिस्टेंस होगी उतनी डिस्टेंस ये भी होगी, कितने की होगी? एक किलोमीटर की होगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? एक किलोमीटर। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका सही? ए। उसके बाद से क्वेश्चन नंबर चालीस पे पहुंचते हैं। ए और एफ के बीच की दूरी पूछ रहा है, देख लेते हैं डायग्राम में। ए और एफ के बीच की दूरी, ये दूरी पूछ रहा है, ये कितनी है? एक किलोमीटर। जितना ये है उतना ही ए हो, ये भी होगा, तो ये भी एक किलोमीटर होगा। ए और एफ के बीच की दूरी, ए और एफ के बीच की दूरी ये भी एक किलोमीटर होगा। उसके बाद से पूछ रहा है आपसे कि एक लड़की उत्तर की ओर मुख करके खड़ी है, ठीक है, कोई लड़की है, एक लड़की उत्तर की तरफ मुख करके खड़ी है, वो अपने आप को 45 डिग्री घुमाती है, अब उस लड़की का मुख किस तरह होगा? यहाँ 41 तक क्वेश्चन था, ये 42 अलग है, उस डायग्राम से क्वेश्चन नहीं है, यह रोटेशन वाले से क्वेश्चन है। इसे बनाते हैं क्वेश्चन को। एक लड़की उत्तर की तरफ मुख करके खड़ी है, बना लो डायग्राम, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। वो अपने आप को 45 डिग्री घुमाती है, अब उस लड़की का मुख किस तरह होगा? ठीक है, अब 45 डिग्री वो घुमा रही है, अब ये नहीं पता है किस दिशा में घुमा रही है, क्लॉकवाइज में घूम रही है या एंटी क्लॉकवाइज में घूम रही है, ये नहीं दिया है। वो अपने आप को 45 डिग्री घुमाती है, बस ये लिखा हुआ है। तो अगर उसका फेस नॉर्थ की तरफ है, 45 डिग्री घूमना है, देखो 45 45 पे ये दोनों डायरेक्शन होते हैं, इसको क्या बोलते हैं? नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, और यहाँ पे क्या होता है? नॉर्थ वेस्ट होता है। अगर वो 45 डिग्री क्लॉकवाइज घूमती है तो कहाँ पहुंचेगी? नॉर्थ ईस्ट में पहुंचेगी। अगर 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमती है तो कहाँ पहुंचेगी? नॉर्थ वेस्ट में पहुंचेगी। तो ये दोनों आंसर हो सकते हैं, क्योंकि एग्जैक्ट आपका दिया नहीं है रोटेशन। तो ऑप्शन डी क्या है? देखो दक्षिण पूर्व, ठीक है, दक्षिण पूर्व नहीं, ऑप्शन ए उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम, नॉर्थ वेस्ट को उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व, इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए जो होगा सही हो गया। तो ये आपके डिस्टेंस डायरेक्शन का पूरा पोर्शन हो गया, जितने भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं सभी मैंने करा दिया। तो ऐसा आपका क्वेश्चन हो गया डिस्टेंस डायरेक्शन से। इसमें एक टाइप का क्वेश्चन और बचा है, मैं आपको उसे बता दे रहा हूँ कि शैडो से रिलेटेड आता है आपका अगर एग्जाम में, टाइप में एक टाइप है शैडो। अभी तक मैंने आपको सभी टाइप के क्वेश्चन करा दिया, शैडो का इसमें क्वेश्चन नहीं मिला। मैं बता दे रहा हूं आपको कि शैडो से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कैसे करोगे, ठीक है। तो शैडो वाला प्रॉब्लम, इसमें दो ही टाइप से क्वेश्चन बनते हैं, आपको अरेंजमेंट आना चाहिए शैडो वाले में। क्वेश्चन एक सिंपल सा साधारण सा होता है इसमें कि कोई व्यक्ति है, मॉर्निंग या इवनिंग दो ही टाइम चलेगा इसमें। क्या क्या चलेगा भाई? मॉर्निंग चलेगा या तो इवनिंग चलेगा, ठीक है। उसी समय आपका शैडो का बोला जाएगा। तो कभी-कभी क्वेश्चन देखे होंगे, किसी बुक में आपको मिल जाएगा, कोई भी बुक उठाओगे तो शैडो का एक क्वेश्चन मिलेगा कि सुबह सुबह दो व्यक्ति हैं, मान लेते हैं हम ए और बी हैं, पार्क में टहलने निकलते हैं। केस हम एक ले लेते हैं, केस नंबर वन समझाएंगे आपको पहले। सुबह सुबह मॉर्निंग वाला केस है, सुबह सुबह निकलते हैं टहलने, ए और बी हैं, दोनों आपस में आमने सामने मिलते हैं, ए और बी हैं, मॉर्निंग का टाइम है। तो जब मॉर्निंग का टाइम है तो शैडो वाला पोजीशन कब आएगा? तो आपका जो सूरज, जो आपका सन होगा वो किधर होगा? ईस्ट के डायरेक्शन में होगा, ठीक है। यहाँ से लाइट पड़ेगी, ये ए है और ये बी खड़ा है, दोनों पार्क में गए दोनों लोग और आपस में आमने सामने मिल गए। तो बोला जाता है क्वेश्चन में कि ए का जो शैडो है वो बी के दाएं हैं चाहे बाएं हैं, ऐसा क्वेश्चन में आएगा। तो हम पहले देख लेते हैं कि शैडो किसका कहाँ पड़ेगा, दोनों ये आमने सामने मिलेंगे तो जो ए का शैडो होगा इस साइड होगा, ठीक है, और बी का जो शैडो होगा वो भी इस साइड पड़ेगा इसके। तो अब रिस्पेक्ट में देखते हैं कि बी का शैडो ए के रिस्पेक्ट में किस दिशा में बन रहा है, ठीक है। ए जो है साउथ की तरफ फेस करके खड़ा है और बी जो है नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़ा है। ये आपका होगा डायग्राम नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। मॉर्निंग का है, मॉर्निंग का केस है तो सूरज यहाँ होगा, तो इस डायरेक्शन में, तो शैडो कहाँ बनेगी? ये इवनिंग वाला केस बन गया था, शैडो आपकी बनेगी इस डायरेक्शन में इन दोनों की, ये शैडो होगी, ठीक। तो आपका दोनों नॉर्थ और एक साउथ, एक नॉर्थ को फेस कर रहा है, बी नॉर्थ को फेस कर रहा है और एक इसको साउथ को फेस कर रहा है। अब दोनों के रिस्पेक्ट में देख लेते हैं कि कौन किसके, किस जो इमेज शैडो बन रहा है किधर बन रहा है। अब इसमें देख लेते हैं, बी अगर नॉर्थ को फेस कर रहा है तो इसका राइट और लेफ्ट क्या होगा? इसका राइट साइड ये होगा और इसका लेफ्ट साइड ये होगा। और ए का क्या होगा? जस्ट उल्टा हो जाएगा, ये इसका राइट हो जाएगा और ये इसका लेफ्ट हो जाएगा, क्योंकि वो साउथ की तरफ फेस किया हुआ है। तो आपको बताना है, अब क्वेश्चन जो भी हो इसमें देख लेते हैं, जो ए का जो शैडो होगा वो बी के हमेशा कहाँ पड़ेगा? इस केस में ए का जो शैडो होगा वो बी के हमेशा बी के हमेशा लेफ्ट में पड़ेगा, क्योंकि देखो इस साइड लेफ्ट में है और बी का तो अपने लेफ्ट में पड़ेगा ही, ए का भी उसके लेफ्ट में ही पड़ेगा इस केस में। तो और जो बी का शैडो होगा, बी का जो शैडो होगा वो किधर पड़ेगा, ए के, वो ए के राइट में पड़ेगा, ए के राइट में पड़ेगा। तो ऐसे क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन दिया रहेगा और पूछेगा आपसे फिर कि ए और बी किस डायरेक्शन को फेस कर रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन आएगा। तो जैसे किसी में क्वेश्चन है, क्वेश्चन सिंपल सा है कि मॉर्निंग का टाइम है, दो लोग हैं ए और बी, पार्क में टहलने निकले हैं, दोनों सामने सामने मिलते हैं। मॉर्निंग का टाइम है तो सूरज यहाँ होगा और बोल दिया गया है आपसे कि जो ए का जो शैडो है, ए का जो शैडो है वो बी के राइट में पड़ता है। क्वेश्चन में है ए का जो शैडो है वह बी के राइट में पड़ता है, बी के राइट में पड़ता है। तो बताइए ए किस तरफ फेस किया हुआ है, ए किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, ये आपसे पूछ रहा है। चलिए हम मॉर्निंग का है अरेंजमेंट कर लेते हैं, दो केस अरेंजमेंट होगा, दोनों को हम बताते हैं। अगर मान लें हम ए यहाँ हो और बी यहाँ हो, ठीक है, तो इसका जो शैडो होगा, क्या बोला, ए का शैडो बी के राइट में पड़ता है, ठीक है, ए का शैडो जो है बी के राइट में पड़ता है। तो अगर यहाँ ए और बी है तो इसका शैडो यहाँ होगा और बी का शैडो इधर होगा, तो हमें ए के शैडो से लेना देना है और किसी से नहीं देना है। तो बी अगर नॉर्थ की तरफ फेस करके हम इसे खड़ा किए हुए हैं तो ये इसका राइट होगा, ये इसका लेफ्ट होगा, और इसमें इसका क्या होगा, ये राइट होगा और ये लेफ्ट होगा, ठीक। तो क्वेश्चन में बोला ए का शैडो बी के राइट में पड़ता है। देखो ए का शैडो बी के लेफ्ट में पड़ रहा है, इसका मतलब ये अरेंजमेंट नहीं होगा, ऐसे नहीं खड़े होंगे, मतलब बी जो है नॉर्थ को नहीं फेस करेगा, तो अब किसे फेस करेगा, तो ये केस वन हो गया। चलो केस टू कैसे बना लेते हैं हम, केस टू बना लेते हैं कि मॉर्निंग का टाइम है, अब बी यहाँ खड़ा कर देते हैं और ए को यहाँ खड़ा कर देते हैं, मॉर्निंग वाला टाइम हो गया, ए की इमेज इधर ही बनेगी। अब ये इसका राइट साइड होगा, ये लेफ्ट साइड होगा, और यहाँ पे ये राइट होगा और ये लेफ्ट होगा बी का। अब बी साउथ की तरफ फेस किया हुआ है, तो जब बी साउथ की तरफ फेस किया हुआ है तब ए का जो इमेज है वो बी के राइट में बन रहा है, क्योंकि बी का राइट साइड ये है।
ठीक है, बी का राइट साइड ये है और इसी साइड में ए का जो है शैडो बन रहा है, और वही बोला था कि ए का शैडो बी के राइट में बने, तो ये अरेंजमेंट हमारा सही होगा। तो ये अरेंजमेंट सही होगा। तो पूछा था कि ए का फेस किधर होगा, तो ए का फेस किधर होगा, देखो ये वाला डायरेक्शन कौन सा है, नॉर्थ है, तो नॉर्थ की तरफ फेस करेगा ए, और बी किधर होगा, साउथ की तरफ फेस करेगा। तो आपसे बस यही क्वेश्चन पूछता है, ठीक, इसी टाइप से क्वेश्चन पूछता है। तो ये आपका मॉर्निंग का केस हो गया। अब इवनिंग के केस में पहुंच पहुंचते हैं। इवनिंग का केस आपके क्या होगा, इवनिंग में क्या हो जाएगा, सूरज किधर आ जाएगा, वेस्ट में आ जाएगा, मॉर्निंग में आपका ईस्ट में था। केस टू ले लेते हैं, इवनिंग वाला। इवनिंग में आपका सूरज यहाँ आ जाएगा वेस्ट डायरेक्शन में, और दो लोग पार्क में हैं, टहल रहे हैं, शाम के समय में आप आमने सामने मिलते हैं ए और बी, तो इनका शैडो किधर बनेगा, इधर बनेगा और इधर बनेगा, ईस्ट में बनेगा। जब सूरज वेस्ट में है तो शैडो ईस्ट में बनेगा। तो फिर से इसमें ये इसका राइट होगा, ये इसका लेफ्ट होगा और ये इसका लेफ्ट होगा, मतलब ये इसका राइट हो जाएगा उल्टा, ये इसका लेफ्ट हो जाएगा। तो इस केस में भी क्या हो रहा है, जो ए का जो शैडो होगा वो बी के राइट में बन रहा है, ए का जो शैडो है वो बी के राइट में है, ठीक, और जो बी का शैडो है, बी के जो शैडो है वो ए के लेफ्ट में है, ऐसा निकल रहा है। तो इसमें भी आपका क्वेश्चन ऐसा ही पूछता है कि शाम का समय है, दो लोग ए और बी किसी पार्क में टहलते हुए आमने सामने मिलते हैं, तो बी का जो शैडो है, क्वेश्चन है बी का जो शैडो है वो ए के लेफ्ट में पड़ता है, बी का शैडो ए के लेफ्ट में पड़ता है, तो बताओ बी किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, ठीक है। चलिए ले लेते हैं केस। ये क्वेश्चन है आपका, हम्म पहला केस सिंपल सा ले लेते हैं, ए और बी यहाँ है, सूरज कहाँ है, यहाँ आपका होगा, और किसका शैडो बन रहा है, बी का शैडो बन रहा है, बी का शैडो इधर ईस्ट की तरफ बनेगा, तो बी का शैडो बना, वो बोला ए के लेफ्ट में बन रहा है, तो ये देखो बी का ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है, ए के केस में उल्टा हो जाएगा, ये ए का राइट होगा, ये लेफ्ट होगा। तो बोला बी का जो शैडो है वो ए के लेफ्ट में है, सही है, इसी में वो सही हो गया, क्योंकि ए का लेफ्ट ये साइड है, उसी साइड में क्या आपका बी का शैडो है, इसका मतलब अरेंजमेंट ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, ए इस समय किसको फेस कर रहा है, ए किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, साउथ डायरेक्शन को फेस कर रहा है, और बी किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, नॉर्थ डायरेक्शन को फेस कर रहा है, ठीक। इसी में क्वेश्चन ये होता कि अगर बी का शैडो बी का शेडो लेफ्ट, ए के लेफ्ट में ना पड़ के राइट में पड़ता। यहाँ पे क्वेश्चन कहता कि बी का शेडो आपका लेफ्ट में नहीं, ए के राइट में है, तो आपका ये अरेंजमेंट नहीं सही होता क्योंकि यहाँ लेफ्ट में पड़ रहा है, तो आपका कौन सा अरेंजमेंट सही होता? तब केस टू बनाते हैं इसका, इसका केस टू ऐसा बनाते हैं कि अब ए बी को चेंज कर देते हैं, यहाँ बी कर लेते और यहाँ ए कर लेते, सूरज तो यहाँ होगा ही, और बी का जो बनेगा शेडो वो ईस्ट में ही बनेगा। अब ये इसका राइट होगा और ये इसका लेफ्ट होगा, और ये इसका राइट और ये इसका लेफ्ट होगा। तो ए के राइट में अब बी का शेडो बन रहा है, वही बोला था बी का शेडो ए के राइट में बन रहा हो, तो ए का राइट बन रहा है, तो इस समय अब ए का किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, अब यहाँ पे ए जो है नॉर्थ को फेस कर रहा है और बी जो है साउथ को फेस कर रहा है। तो दो ही केस आपको बन सकते हैं इसमें, तो आप दोनों ट्राई करके देख सकते हो जब भी, ठीक है, तो उसमें आपका आंसर निकल आएगा। तो इस टाइप के होते हैं आपके शैडो के क्वेश्चन। तो अभी तक जितना मैंने आपको शुरू में बताया, बीच में जो क्वेश्चन करा है, इससे बाहर डिस्टेंस डायरेक्शन से आपसे क्वेश्चन नहीं पूछ सकता। आपसे सिंपल सा आयोग में क्वेश्चन पूछता है तो वो सिर्फ सिंपल सा आपका डिस्टेंस पूछेगा, डायरेक्शन पूछने के लिए, निकालने के लिए पूछता है। तो ये आपके पूरे के पूरे डिस्टेंस डायरेक्शन के चैप्टर के क्वेश्चन हो गए, ठीक है। आपको अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं हमें। और आपका जो है अगला लेक्चर जिसमें मैं आपको काउंटिंग फिगर बताऊंगा, काउंटिंग फिगर में क्योंकि एक या दो क्वेश्चन उससे आ जाते हैं, उसमें भी मैं अप्रोक्स जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं आयोग के, वही मैं काउंटिंग करने के लिए उसके ट्रिक्स बताऊंगा कि कैसे जल्दी से जल्दी किसी भी चाहे ट्रायंगल हो चाहे स्क्वायर हो कैसे जो है काउंट कर लेते हैं। तो चलिए अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।